क्योंकि बच्चा पार्टी हम रट के आए, देखा एकदम खुला बोल रहा हूँ, ठीक है। हाँ सर, आपकी यही तो आदत अच्छी लगती है, मुझे अपनी ये आदत खराब लगती है, मुझे बोलना चाहिए कि मैं सोच रहा हूँ, चलो कोई बात नहीं। अब देखो भाई साहब क्या है, ये है I hope आपको समझ में आ गया होगा ये मैंने कैसे एक्सपेंड किया है, लेकिन कोई बात नहीं, आप छोटे छोटे बच्चे हो तो मैं यहाँ पे देखो फॉर्मूला भी लिख देता हूं, अगर आप पीछे नहीं समझ पाए थे तो आप दोबारा देख लो।
Into tan B.
कि भाई ज्ञान की बात मैं सवालों के साथ दे रहा हूं, मैंने आपको पहले ज्ञान की बात नहीं दी।
अब देखो भाई,
तो देखो भाई क्या मैं ज्ञान की बात आपको देना चाहता हूँ, मैं देखो ये चलो तीसरा करते हैं।
आ जाओ मेरे बच्चे।
तो देखो भाई जल्दी से प्रूव करो, पॉज करके और कमेंट करो अगर आपने कर लिया है, ठीक है भाई। चलो हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप एकदम मस्त होंगे, एकदम जबरदस्त होंगे। तो आज मैं आपका फिर से बहुत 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 स्वागत करता हूं रफ्तार के एकदम नए Lecture में, Lecture नंबर टू में, trigonometry के Lecture नंबर टू में। चलो बच्चा तो आइए शुरू करते हैं। तो देखो बच्चा पार्टी, आज क्या है हमारे गोल। पहली चीज है कि भाई हम लोग Compond Angles की ऐसी की तैसी करेंगे और साथ में हम लोग बच्चा पार्टी खूब सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है सर। नेक्स्ट चीज क्या है, मैंने कहा देखो भाई Compond Angles की डेफिनेशन शायद मैंने पिछले टर्न में, पिछले वीडियो में बता दी थी, परंतु आज हम फिर से बताते हैं। जब दो या फिर दो से ज्यादा एंगल्स को हम ऐड करते हैं या सब्ट्रैक्ट करते हैं, हम उसको बोलते हैं कंपाउंड एंगल। क्या सर ये कहीं पूछा जाना है? ना रे सर, भूल जाएं, हाँ रे। चलो आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट चीज क्या है, अब देखो भाई साहब मैं आपको बता रहा हूं कि प्रूफ ए प्लस बी का, साइन ऑफ ए प्लस बी का बच्चा पार्टी मैं आपको प्रूफ बता रहा हूं। सर ये क्या कहीं पूछा जाएगा? ना रे। तब सर क्यों बता रहे हो? थोड़ा सा फील ले लेना चाहिए। सर क्या इसका प्रूफ हमको याद करना है? अगर स्कूल में पूछा जाए तो भैया याद कर लेना। सर क्या इसका प्रूफ जेई वाले पूछेंगे? <laughs> वो प्रूफ नहीं पूछते हैं, वो सिर्फ फॉर्मूला पूछते हैं, उसके एप्लीकेशन पूछते हैं। तो सर चलो सर जल्दी बता दो, सर आपको कैसे पता चला? हम रट के आए हैं। अरे वाह सर, फिर तो कोई टेंशन नहीं, बिल्कुल सही बात है। चलो अब जल्दी से आ जाओ। चलो बच्चों, तो देखो मैंने क्या किया, मैंने भाई साहब एक लाइन देखो इस वाले पॉइंट से इस वाले पॉइंट को हम लोग बोल देते हैं ए, इस वाले पॉइंट को बच्चा पार्टी हम लोग बोल देते हैं बी, और इस पॉइंट को बच्चा पार्टी हम लोग बोल देते हैं सी, इस पॉइंट को बच्चा पार्टी हम लोग बोल देते हैं डी, और इस वाले पॉइंट को क्यूट से बच्चों हम बोल देते हैं ई। तो देखो बच्चा पार्टी हमने किया क्या है, ये जितनी डैश डैश लाइन देख रहे हो ये सब मेरा एक्स्ट्रा कंस्ट्रक्शन है। ये कोई लाइन मानो ओ एक्स है, ये कोई लाइन ओ वाई है, ये लाइन कोई ओ जेड है। और हाँ बच्चा पार्टी एक चीज मुझे बतानी है, ये ओ एक्स एक्स एक्सिस नहीं है, ये वाई एक्सिस नहीं है, और ये बच्चा पार्टी जेड एक्सिस नहीं है। मैंने ये बच्चा पार्टी देखो जनरली ये बस मैंने इन चीजों को ऐसे मान लिया है, ठीक है, तो आप भी ऐसे मान लो, बस एक मुझे आपको फील देना है तो उस फील के लिए ये टॉपिक बस पढ़ रहे हैं। अब यहाँ पे ध्यान दो, ये देखो भाई साहब ए से लेके सी तक देखो मैंने एक लाइन बनाई है जो देखो ग्रीन वाले के परपेंडिकुलर है, ठीक है ना। ए से लेके सी तक एक लाइन बनाई है जो भाई साहब ग्रीन वाले के परपेंडिकुलर है, और साथ में ये भी इसके परपेंडिकुलर है, ये भी इसके परपेंडिकुलर है। सर ये कंस्ट्रक्शन सर आप कैसे कर पा रहे हो? ये बेटा मैं क्योंकि रट के आया हूं, मैंने शुरू से बताया आपको, इसलिए कोई टेंशन मत लो। ये क्या है सर? मैंने कहा इसको मान लो ओ, ओ ओरिजिन है, नहीं ये बच्चा ओ कोई भी पॉइंट है। अच्छा सर अब जरा यहां पे ध्यान दो बच्चा, अगर मैं इसको ले लूं अल्फा, तो देखो आपको पता है ये जो व्हाइट वाली लाइन है ये जो येलो वाली लाइन है, दोनों लाइन देखो बच्चा पार्टी ग्रीन वाले लाइन के परपेंडिकुलर है। हाँ सर, सर ये जो व्हाइट वाली लाइन है, ये जो येलो वाली लाइन है, ये ग्रीन लाइन के दोनों लाइन परपेंडिकुलर है। हाँ सर, इसका मतलब क्या है सर, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन आपस में क्या है, पैरेलल है। हाँ सर, अगर ये पैरेलल है यानी सर ये कैसे एक्ट करेगा, मैंने कहा ये देखो ट्रांसवर्सल की तरह एक्ट करेगा, बिल्कुल सही। अब भाई साहब पूरा फिगर देखने की कोई भी जरूरत नहीं है, सिर्फ देखो इसको, इसको ये जो छोटा सा जेड दिख, दिख रहा है ना, बस इतने को देखो तो तुमको पता है अगर ये वाला एंगल अल्फा है तो जे एंगल भी क्या होगा मेरे क्यूट से बच्चों, ये भी होगा अल्फा। टेंशन मत लेना, कहीं नहीं पूछा जाएगा, बस फॉर्मूला आना चाहिए, समझा। बस मैं आपको कुछ चीजें बता दे रहा हूं जिसमें कि आप लोग बन जाओ बॉस, ठीक है। अब यहां पे आओ बच्चा पार्टी, क्योंकि बच्चा पार्टी जैसे आपने सिंप्लीफाई किया तो देखो ये एंगल कितना आ गया, मैंने कहा बेटा ये एंगल आ चुका है अल्फा, ठीक है। ये देखो भाई ग्रे वाला एंगल, ये ग्रे से दिख रहा है, ब्लू से दिख रहा होगा आपको, ये ब्लू वाला एंगल है बच्चा पार्टी अल्फा, लिखा मैंने नीचे है लेकिन आपको पता होना चाहिए। अब देखो भाई साहब ये जो मैंने कंस्ट्रक्शन किया हुआ है ये बच्चा पार्टी है 90। ओके सर, अब जरा एक चीज देखना मेरे क्यूट से बच्चों, क्या मैंने कहा देखो भाई ये 90 है, ठीक है सर। तो देखो मेरे बच्चों ये भी क्या होगा सर, देखिए ये भी होगा 90। अरे वाह सर, तो देखो भाई ये जो ब्राउन वाला एंगल जो 90 है, इतना एंगल जो बच्चा पार्टी अल्फा है, तो आप समझ गए होंगे कि ये 90 है, ध्यान से देखो ये अल्फा है, और जैसे इसको आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये कितना आ जाएगा, दिस एंगल, ये बच्चा आ जाएगा 90 माइनस अल्फा। क्या आपको दिख रहा है? आपको नहीं दिख रहा होगा, टेंशन मत लेना, मैं अब लिख दे रहा हूं ब्लू से, ये आ जाएगा 90 माइनस अल्फा, बिल्कुल सही बात है। अब देखो बच्चा पार्टी, क्योंकि इस वाले ट्रायंगल में बहुत ध्यान से देखिएगा, इस वाले बच्चा पार्टी ट्रायंगल में ये है 90, ये है 90 माइनस अल्फा, यानी ये एंगल क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अल्फा। बहुत ही बेसिक हम लोग यहाँ पे चीजें कर रहे हैं, ये हो जाएगा अल्फा। सर क्या मैं बेहोश हो जाऊं? नहीं बेटा बेहोश मत हो। सर ये सब कैसे कर ले रहे हो, हम याद करके आए हैं, हम रट्टा लगा के आए हैं, क्या तुमको रट्टा करना है? स्कूल में पूछा जाए तो कर लेना, आईआईटी जेईई ये कभी नहीं पूछेगा, ठीक है सर। अब देखो बच्चा पार्टी, और क्या हम रट्टा करके आए हैं कि भाई ये क्या होता है, हमने कहा ये भैया एंगल मानते हैं हम लोग बीटा। ओके सर, अब जरा यहां पे ध्यान से देखिएगा मेरे प्यारे से बच्चों, बहुत ध्यान से देखिएगा। हाँ सर बताइए, ये जो सर जो ग्रीन वाला ट्राइंगल है, हम स्क्रीन में देखें दिख रहा है प्रॉपर, अरे भाई साहब एकदम रात चिक दिख रहा है। तो देखो इस वाले ट्राइंगल में आपको पता है ये 90 है, ये जो एंगल है ये है अल्फा प्लस बीटा, ठीक है सर, ये है परपेंडिकुलर, ये है हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर है बीडी, हाइपोटेनियस क्या है भाई ओबी। ओके सर, चलो आ जाओ बेटा काम पे लग जाओ। तो देखो भाई इस वाले ट्रायंगल में, इस वाले बच्चा पार्टी ट्रायंगल में हम लोग क्या करने वाले हैं कि जो sine of alpha plus beta है, बिल्कुल सही बात है।
Sine of alpha plus beta क्या है भाई, ये परपेंडिकुलर के बराबर, तो परपेंडिकुलर कितना है बच्चा, परपेंडिकुलर है बीडी, डिवाइडेड बाई कितना है सर, डिवाइडेड बाई है ओबी। अरे वाह सर, सर आपको कैसे पता, ये रट के नहीं आए हैं, यहां ध्यान दो, ये भाई ट्राइंगल मैंने लिया, इसमें भाई alpha plus beta BD upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse, ठीक है सर। अब देखो बच्चा पार्टी एक चीज और देखिए, क्या सर देखो ये एंगल है 90, बिल्कुल सही, ये एंगल है 90, बिल्कुल सही, ये एंगल 90, ये एंगल 90, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर। अब जरा बच्चा पार्टी एक चीज पे ध्यान देना, इसका मतलब क्या है कि अगर बच्चा पार्टी ये चारों एंगल है 90, यानी कि सर ये क्या है, मैंने कहा ये है रेक्टेंगल, ओके सर, हाँ बेटा ये है रेक्टेंगल, ओके सर, एकदम सही बात है। अब भाई ये जो रेक्टेंगल है आपको पता है उसमें ये वाली जो बच्चा पार्टी साइड है this will equal to this side. अरे हाँ सर, सर एक चीज नहीं समझ में ये रेक्टेंगल कैसे हुआ, तो देखो भाई पूरे के पूरे मैथ्स में आपको ये ध्यान रखना है, अगर चारों एंगल किसी क्वाड्रिलेटरल में 90 हो जाते हैं तो वो रेक्टेंगल होता है। सर वो तो स्क्वायर भी हो सकता है, वो अभी हम उस लफड़े में नहीं पढ़ रहे हैं, वो लफड़े में जब पढ़ना होगा तब पढ़ेंगे, फिलहाल बस रेक्टेंगल से हमारा काम चल रहा है। ठीक है सर, हम तो बस आपके भक्त हैं, नहीं नहीं मेरे नहीं बाबा के, हाँ सर हम तो बाबा के भक्त हैं, जैसा बाबा आपको बताएं हम वही फॉलो करेंगे, एकदम सही। अब देखो भाई इसमें आप देख सकते हो कि भाई हम लोग लिख सकते हैं कि ये जो बच्चा पार्टी सीडी है ये देखो एई के बराबर है। हाँ सर बिल्कुल सही बात है सर, सीडी जो है वो एई के बराबर है। Okay sir, love you sir, love you too बच्चों। अब यहां पे ध्यान दो, ये जो बच्चा पार्टी जो बीडी है ये किसके बराबर है सर, बीसी, एकदम सही, प्लस सीडी, एकदम सही। तो देखो भाई मैंने बीडी को यहां पे लिख दिया बीसी, हाँ सर, प्लस सीडी, हाँ sir, divided by, divided by क्या है भाई, डिवाइडेड बाई, डिवाइडेड बाई कितना होगा मेरे क्यूट से बच्चों, ओबी। अच्छा सर आपने बीडी को लिखा बीसी, हाँ सर, प्लस सीडी, हाँ सर, वो बीडी तो होगा, बिल्कुल सही। अब देखो बच्चा पार्टी, जैसे आप बीसी इसको करोगे तो ये आ जाएगा बच्चा party BC upon OB plus क्या हो जाएगा मेरे क्यूट से बच्चों, सीडी अपॉन ओबी। हाँ सर एकदम सही बात है भाई, ये हो गया बीसी और ये क्या हो गया सीडी। अब देखो जैसा हम बच्चा पार्टी आपको पढ़ाए हैं, हाँ सर आप बताओ क्या पढ़ाए हो, हमने देखा कि भाई साहब देखो पढ़ाए क्या रटाए हैं कि ये जो सीडी है ये देखो एई के बराबर है। आप यहां पे देखो भाई इसको देखो पुट कर सकते हो इस लाल वाली जगह पे। ओके सर, तो जैसे बच्चा पार्टी इसको आप यहां पे पुट करोगे तो देखो ये कितना आ जाएगा सर, ये आ जाएगा बीसी अपॉन आ जाएगा ओबी प्लस कितना हो जाएगा CD. Okay sir, sir CD की जगह पुट कर दिया ए, एकदम सही, ये आ जाएगा भाई साहब एई और अपॉन कितना हो जाएगा।
OB. अब देखो क्योंकि बच्चा पार्टी हम रट के आए हैं, क्योंकि बच्चा पार्टी हम रट के आए हैं, देखा एकदम खुला बोल रहा हूं, ठीक है। हाँ सर आपकी यही तो आदत अच्छी लगती है, मुझे अपनी ये आदत खराब लगती है, मुझे बोलना चाहिए कि मैं सोच रहा हूं, चलो कोई बात नहीं। अब देखो भाई साहब क्या है, ये है ए ई, ठीक है। मैं देखो क्या कर रहा हूं, ओ ए से यहां मल्टीप्लाई कर रहा हूं और ओ ए से यहां मल्टीप्लाई कर रहा हूं। ओए ये क्या कर दिया, हम रट के आए हैं, अच्छा अच्छा फिर तो बिल्कुल ठीक कर दिया। तो देखो भाई साहब हमने क्या करा, ओ ए से यहां पे इस वाले फैक्टर में ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया, ठीक है सर। और इसमें मैं क्या करने वाला हूं बच्चा पार्टी, मैं देखो ए बी से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करने वाला हूं। सर बाबा इतना कैसे सोच लेते थे? भाई साहब बाबा भौकाली थे यार, हम भी कम भौकाली नहीं, उस जमाने का वो नीड था ये सब सोचना, ठीक है। चलो ऐसी की तैसी, यहां ध्यान दो, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं सर, इसको आप लिख सकते हो A B upon O B, एकदम सही बात है। और बच्चा पार्टी जो भी बचा वो क्या बचा सर, वो बचा B C upon A B. अरे वाह सर कैसे लिख लेते हो मार्कर से बेटा। अब देखो भाई साहब अगर इसको आप और सॉल्व करोगे और सॉल्व करोगे तो देखो यहां है ए ई, यहां है ओ ए, तो ये हो जाएगा ए ई अपॉन कितना हो जाएगा O A. Okay sir, okay sir, okay sir. अब यहां ध्यान दो, ये भैया ओ ए, ये क्या है ओ बी है, हम इसे लिख सकते हैं ओ ए अपॉन ओ बी। बोलो जय बाबा की। ठीक है सर। सर इतना कैसे लिख रहे हो सर, क्योंकि हम रट के आया है। सर क्या हमें भी रटना है? ना भाई, तो क्यों बता रहे हो, बस जिसमें कि आप लोग भौकाली बाबा बन सको। इधर आओ, ठीक है सर। अब जरा भाई साहब थोड़ा सा ध्यान से देखना, अगर प्रूफ सीखने का मन है तो, वरना मत देखना, ठीक है sir. A B upon O B, अब देखो भाई यहां है ए बी, बिल्कुल सही, यहां है ओ बी। अब भाई इसको देखो ज्वाइन कर दो, ये तो 90 है, सब कुछ ये सब भूल जाओ जितना तुम्हें दिख रहा है, बस ये ऑरेंज देखना, बस नारंगी बाबा देखना। अच्छा सर भगवा देखना है, हाँ बेटा भगवा देखना है, ओ बी ए, ठीक है sir, O B A. A B क्या है सर, ए बी है परपेंडिकुलर, हाँ बेटा। सर ये क्या है, हमने कहा ये है हाइपोटेनियस। ओते सर, हाँ बेटा, इसका मतलब क्या है जी सर, ये लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है साइन ऑफ बीटा। सर ये क्या लिखा है, हमने कहा देखो भाई ये है ओ बी, ये है ए बी, इसको जैसे आप ज्वाइन करोगे तो ये जो साइन बीटा है वो हो जाएगा, देखो ये 90 है ना, बस भगवा देखना, तो ये हो जाएगा ए बी और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ओ बी। ओके सर, चलो सर ये तो हम समझ में आ गया सर, वेरी गुड मेरे बच्चे। अब यहाँ पे बच्चा वाले ध्यान देखना, अब देखो दिया है बीसी अपॉन ए बी। अच्छा सर, सर बीसी कहाँ है, मैंने कहा ये है बीसी, अरे वाह सर। ए बी कहाँ है, हमने कहा ये रहा ए बी, अरे वाह सर। देखो भाई ये नीले वाली चीज देख लेना, अरे सर नीले वाली चीज, हाँ बेटा। अब इस ट्रायंगल में देखो बीसी कहाँ है सर, बीसी तो ये परपेंडिकुलर है, हाँ बेटा बी सी परपेंडिकुलर है, ए बी इस वाले ट्राइंगल में हाइपोटेनियस है। हाँ सर, सर ये जो एंगल जो अल्फा है ना, ये उसका बेस है, एंगल अल्फा का बेस है, ये हाइपोटेनियस है, तो बेस अपॉन हाइपोटेनियस क्या होता है सर? कॉस अल्फा होता है। ठीक है सर, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ओके। तो देखो भाई इसको मैं लिख सकता हूं क्या, cos of alpha. Cos alpha कैसे हुआ? क्योंकि ये था बीसी, ठीक है सर, ये था बीसी और ये था एबी। तो देखो भाई मुंडी जैसे आप टेढ़ी करके देखोगे तो आपको पता है ये अल्फा है तो बेस है बीसी और हाइपोटेनियस है एबी, तो base upon hypotenuse cos of alpha. इससे ना प्रेम करना, इससे प्रेम करना, इससे, इससे मत करना। ठीक है सर, मान लिया सर, प्रेम की बातें आप करोगे तो माननी पड़ेगी। हाँ सही बात है बेटा। अब देखो भैया नेक्स्ट चीज क्या आती है सर? हाँ बेटा देख लो नेक्स्ट चीज क्या आती है, यहाँ ध्यान दो, ए अपॉन ओ ए। हाँ सर ये ए ई कहाँ है? हमने कहा यहाँ है ए ई। अरे वाह सर, सर ये क्या है? हमने कहा ओ ए। अरे वाह सर, सर परपेंड, अरे वाह सर, सर सिर्फ भूरा देखना है। हाँ बेटा सिर्फ भूरा भूरा देखो, सिर्फ ब्राउन देखो, ब्राउन। सर इसमें क्या है? मैंने कहा ये है ए ई और ये क्या है ओ ए, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो ये क्या होता है? Sine alpha. अरे वाह सर, हाँ बेटा ये क्या होता है? Sine alpha. Sine alpha sir ये कैसे हुआ? हमने कहा ये है ए ई, ये है ओ ए, ओए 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 ओए, ए ई अपॉन ओ ए क्या हो जाएगा भाई? ये हो जाएगा साइन अल्फा। ओके सर, और बताओ सर सब ठीक ठाक बेटा? अरे सर पढ़ाई से रिलेटेड, अच्छा अच्छा ठीक है। अब देखो भाई O A O B, sir O A कहाँ है सर? मैंने कहा ये है ओ ए। सर ओ बी कहाँ है? हमको खुद ही नहीं दिख, अरे दिख गया भाई, दिख गया दिख गया दिख गया दिख गया, ये है ओ बी, ये है परपेंडिकुलर। अरे वाह सर, सर ओ ए क्या है? हमने कहा बेस पसंद है। सर ओ बी क्या है? हमने कहा हाइपोटेनियस पसंद है। सर बेस अपॉन हाइपोटेनियस, देखो सर कॉस ऑफ बीटा। अरे वाह सर ये क्या हो जाएगा? हमने कहा ये हो जाएगा cos of beta. Sir O A upon O B cos beta कैसे हुआ? सर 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 ये देखो सर, ये देखो सर, आपको पता है ये था ओ ए, ये था ओ बी। अरे वाह सर, सर प्रूफ की ऐसी की तैसी। यस बेटा प्रूफ की ऐसी की तैसी। अब जैसे इसको सिंप्लीफाई करेगा तेरे को पता है आ जाएगा sine of alpha plus beta, क्योंकि ये वैल्यू किसकी आई है भाई, इसी की वैल्यू हम लोग सॉल्व करते आ रहे हैं कि साइन ऑफ जो अल्फा प्लस बीटा होता है ये होता है sine alpha cos beta plus cos alpha sine beta. अब भाई साहब अगर तुम्हारा मन है तो बताओ हम बाकी भी प्रूफ करा दें, मुझे खुद पता है कि तुम खुद नहीं चाहते हो कि सारे प्रूफ कराए जाएं, तो बस यहीं पे बोलो जय बाबा की, प्रूफ की ऐसी की तैसी। ये यहां से आया है, बस मुझे हल्का सा फील देना था, वो मैंने आपको फील दे दिया। अब इसे भूल जाओ, कहो आप भूल जाओ, ठीक है सर। अब यहां पे ध्यान दो। अच्छा इससे पहले मैं जानना चाहूंगा, यहाँ पे टाइम स्टैम्प करके मैं ये जानना चाहूंगा कितने लोग को प्रूफ समझ में आ गया, बस ऐसी जनता देखना है कि किस लेवल की है, ठीक है भाई।
और हाँ, इस वाले सवाल पे, इसके प्रूफ पे आपका सिलेक्शन बिल्कुल डिपेंड नहीं कर रहा। आया तब भी आपके सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी वन है, नहीं आया तब भी सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी वन है। लेकिन अगर फॉर्मूला याद नहीं किया तो सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी भैया जीरो हो जाएगी। अच्छा, बहुत से लोगों को प्रोबेबिलिटी नहीं आती होगी, कोई बात नहीं। <laughs> चलो भाई, अब देखो भाई ये चीज देखो, कल मैंने आपको कराई थी, मैंने क्या कराया था कि भाई ये होता है sine A cos B plus कितना होता है बच्चा पार्टी, कॉस ए इंटू होता है साइन बी। ओके सर, हाँ बेटा, ओके सर, हाँ बेटा। ये तब होता है जब यहां पे लगता है प्लस, ठीक है सर, ठीक है। अगर बच्चा पार्टी यहां पे लगा माइनस, देखो मैं रेड कलर से दिखा रहा हूं माइनस, तो साइन ए रेड वाला माइनस बी, तो देखो बीच में एक लग जाएगा बच्चा पार्टी बी, ऐसा मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था। इसके बाद आओ भाई cos of A plus B, देखो कॉस भाई साहब इसको जैसे प्रूव किया तो देखो ये आया cos A cos B minus आया साइन ए साइन बी। अच्छा सर, हाँ बेटा, ठीक है। तो सर देखो ये प्लस जब यहां पे होगा तो यहां माइनस आएगा, हाँ जी बिल्कुल जी हाँ, कॉस ए प्लस बी जब करोगे तो देखो माइनस आएगा। अगर बच्चा पार्टी आप यहाँ पे माइनस करोगे मतलब cos of A minus B, तो यहाँ पे बच्चा पार्टी क्या आएगा, प्लस आएगा। हाँ बेटा, मतलब जब ये लाल वाला माइनस गया कॉस ए माइनस बी, तो यहाँ पे भाई साहब cos A cos B plus sine A sine B आएगा। और ये फॉर्मूला बच्चा पार्टी आपके फ्लैश पैड में होना चाहिए और ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है सर। अब देखो भाई अगर किसी ने बोला tan of A plus B, तो देखो ये होता है टेन ए प्लस होता है टेन बी डिवाइडेड बाई क्या होता है वन माइनस टेन ए और इंटू कितना होता है बच्चा पार्टी टेन बी। ठीक है सर, हाँ बच्चे, लेकिन ये कब आया, जब यहां पे प्लस है tan of A plus B. अगर बच्चा पार्टी यहीं पे ये चीज क्या हो जाती, माइनस हो जाती। अच्छा सर, हाँ बेटा, तो यहां पे आता माइनस, यहां आता प्लस, मतलब tan of A minus B, मैं पढ़ के बोल दे रहा हूं, प्लीज कंफ्यूज मत होना, tan A minus B upon one plus tan A tan B. I hope बच्चा पार्टी सबको समझ में आ गया होगा। अब देखो बहुत से जो क्रांतिकारी युवक होते हैं वो ये वाला फॉर्मूला याद करते हैं, कृपया करके इसको याद ना करें। सिंपल भाई साहब ये होता है one upon tan of A plus minus B. किताबों में भाई साहब इसका अलग फॉर्मूला दिया होगा, तो कृपया करके trigonometry में भी बहुत सारे फॉर्मूले हैं जिनको जरूर याद करना है, तो ऐसे फालतू प्रूफ, ऐसे फालतू फॉर्मूलों में अपना दिन और दिमाग, दिन दिल और दिमाग खराब ना करें। आपको पता है ये कैसे निकलता है, ये टेढ़ा हो जा रहा है, ये निकलता है one upon tan of A plus minus B. I hope बच्चा पार्टी यहां तक सबको आ गया होगा। तो देख लो भाई ये आपको याद करना है, तो मैं यहाँ पे सितारे बना दे रहा हूं, ये बच्चा पार्टी आपके फ्लैश पैड में होना ही चाहिए, ठीक है सर, ठीक है। अब देखो भाई नेक्स्ट चीज आती है।
अब देख लो भाई साहब ये सारे फॉर्मूले हमें चाहिए। तो देखो हम इसको कैसे देख रहे हैं, तो जरा एक चीज आप यहाँ पे देख लो कि बच्चा पार्टी अगर आपको किसी ने पूछा what is sine of two A, तो सिंपल आप इसको क्या लिख सकते हो, sine of A plus A. तो आपको पता है ये क्या होता है, मैंने कहा सर ये होता है साइन ए कॉस बी, मैं बी बोल रहा हूं लेकिन देखो फॉर्मूला वही लगा रहा हूं जो पहला वाला था, और प्लस क्या होता है भैया कॉस ए साइन बी, मतलब यहाँ पे ए इक्वल टू बी है बस, ठीक है। तो जैसे आप यहाँ पुट करोगे, सिंप्लीफाई करोगे मेरे क्यूट से बच्चों, ये आ जाता है देखो two sine A cos A. Okay sir, मैंने कहा हाँ बेटा ये इसका फॉर्मूला है साइन टू ए का, two sine A cos A. अच्छा सर, हाँ बेटा, अच्छा सर, हाँ बेटा। अब देखो भाई इसका एक और फॉर्मूला होता है जो आपको याद करना है कि वो होता है देखो टू टेन ए अपॉन होता है बच्चा party one plus tan square A. हाँ सर, हाँ बेटा, ये भी फॉर्मूला होता है। अभी देखो फॉर्मूले आपको लिखने हैं अपने फ्लैश पैड में, रोज लिखने हैं, जिसको फॉर्मूला आता है उसको trigonometry सिखाने की जिम्मेदारी मेरी, इसलिए बच्चा पार्टी जरूर फॉर्मूला याद कर लेना। अब यहाँ पे ध्यान दो भाई, टू टेन ए सर ये होता है टू साइन ए अपॉन होता है बच्चा party cos A divided by होता है one plus sine square A divided by होता है बच्चा पार्टी कॉस स्क्वायर ए। हाँ सर, एलसीएम पेल्सियम लो तो ये कितना आता है, मैंने कहा सर ये आता है two sine A upon cos A, ठीक है सर, <laughs> होल डिवाइडेड बाई ये होता है देखो भाई cos square A plus sine square A और होल डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए। ठीक है सर, बस देखो मैंने नीचे एलसीएम लिया है। ओके सर, <laughs> अब ध्यान दो बच्चा पार्टी, नेक्स्ट स्टेप क्या है, एक कॉस से एक कॉस गया, यहां पे देखो आइडेंटिटी लगेगी, cos square A plus sine square होता है वन, एक कॉस नीचे बचा वो देखो ऊपर चला जाएगा। तो देखो सिर्फ सिंप्लीफिकेशन किया तो देखो भैया ये two sine A cos A में कन्वर्ट हो गया और two sine A cos A ऊपर देखा कि ये होता है बच्चा साइन टू ए। तो देखो भाई साइन टू ए के देखो दो फॉर्मूले हैं जो यूज होंगे ही, जो आपको याद करने ही हैं। तो देखो प्रूफ की ऐसी की तैसी, तो देखो यहां पे मैं इसका देखो फॉर्मूला लिख दे रहा हूं जो आपको याद करना है, तो कृपया करके एकदम जुनून के साथ आगे बढ़े। ये आ जाएगा देखो बच्चा party two sine A cos A, या फिर ये किसके बराबर होता है two tan A upon one plus tan square A. ठीक है, तो भाई साहब ये कुछ ऐसा आलम है कि ये अगर बीस बार यूज होगा, ट्वेंटी बार यूज होगा, तो ये उन्नीस बार मतलब नाइनटीन बार फिर ये यूज हो ही जाएगा। इसलिए दोनों को भाई इक्वल इंपॉर्टेंस के साथ याद करना है। और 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 यहां पे मैं लगा रहा हूं सितारा, तो ये आपका फ्लैश पैड में होना चाहिए। हटाओ यार एक सितारा, हाँ सर इसको मैं देता हूं वन स्टार। ठीक है सर।
अब आता है बच्चा पार्टी कॉस टू ए, ठीक है। तो देखो भाई कॉस टू ए क्या है, सेम वे में हम लोग इसको प्रूव करते हैं। प्रूव की ऐसी की तैसी, कैसे प्रूव करते हैं मैं थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं फिर से आपको। इसे लिखते हैं cos of A plus A, चलो इसको और प्रूव कर देते हैं अगले पेज में, फिर यहाँ पे लिख देंगे। ठीक है सर, आ जाओ सर, हाँ बेटा आओ मैदान में आओ। अरे सर हाँ बिल्कुल। अब देखो भाई कॉस ऑफ टू ए, अच्छा सर कैसे करते हैं, मैंने कहा देखो भाई इसको करते हैं cos of A plus A. तो देखो फॉर्मूला क्या था, आपको पता है इसका आंसर था cos A into cos B minus sine A into sine B. अब देखो क्योंकि आपको पता है कि ए इक्वल टू बी है, तो यहां पे देखो फॉर्मूला जैसे लगाओगे तो आपको पता है कि यहां पे होगा क्या सर, ये cos sine A cos A cos A होगा और साइन ए साइन ए होगा। तो ये वैल्यू बच्चा पार्टी आ जाती है cos square A minus sine square A. तो ये बच्चा पार्टी देखो फॉर्मूला इसका याद ही होना चाहिए। ठीक है सर, और बताइए सर। हाँ बेटा चलो और बताते हैं। अब देखो भाई साहब अगर किसी के अंदर भूत चढ़ गया और इसको लिख दिया one minus sine square A, ये तो बचपन का फॉर्मूला है। हाँ सर, माइनस कितना आ जाएगा साइन स्क्वायर ए, सिंप्लीफाई जैसे करेगा तो भाई आ जाएगा one minus two sine square A, बिल्कुल सही बात है। या फिर किसी के अंदर भूत चढ़ा तो इसने इसको भैया पुट कर दिया one minus cos square A. तो देखो यही फॉर्मूला क्या, देखो ये भी फॉर्मूला याद करना है। तो देखो भाई ये हो जाएगा cos square A minus one minus cos square A. अब जैसे भाई सिंप्लीफाई करेगा तो ये आ जाएगा two cos square A minus one. अच्छा सर, हाँ बेटा, अच्छा सर, हाँ बेटा। तो देखो भाई तीसरा फॉर्मूला ये आता है। तो देखो ये सब प्रूफ तो हम लोग कर सकते हैं, परंतु आपके भाई साहब फ्लैश पैड में ये सारी चीज दिखनी चाहिए। और सिमिलर वे में भाई साहब इसका एक और फॉर्मूला आता है जो बच्चा आता है one minus tan square A और अपॉन में होता है one plus tan square A. तो देखो भाई ये भी फॉर्मूला याद करना है, इसको भी हम प्रूव कर सकते हैं, परंतु अब हम भाई प्रूव नहीं करेंगे बिल्कुल भी। बच्चा पार्टी इसको प्रूव करने की जरूरत नहीं है। जो लेजेंडरी होते हैं लोग होते हैं, जो सिलेक्शन पाते हैं, सिलेक्शन पाते हैं वो भाई साहब ये सब फॉर्मूले उनके मुंह जुबानी ये सारी चीजें याद होती हैं। तो देखो भाई कॉस टू ए क्या आ जाएगा बच्चा party, cos square A minus sine square A, ये फॉर्मूला है। एक और फॉर्मूला है, ये होता है बच्चा party two cos square A minus one, ठीक है, माइनस वन भाई पूरे में हुआ है, पूरे के पूरे टू कॉस स्क्वायर ए में बेटा माइनस वन हुआ है। और ये होता है one minus two sine square A, ठीक है सर, हाँ बेटा। और साथ में एक फॉर्मूला और है जिसके बारे में हमने कोई भी प्रूफ प्रूफ नहीं करा, जो हो जाएगा भाई one minus tan square A upon one plus tan square A. हाँ सर, हाँ बेटा। अब देखो देखा जाए तो याद बताओ किस चीज को करना है, कोई खास चीज छोड़ना है आपको, बस ये याद करना है। तो इससे तो इन दोनों को डिराइव आप कर ही सकते हो, और तीसरा ये याद कर लो, ठीक है सर, मान लिया, एकदम सही। अब इधर आओ भाई, Tan two A, what is tan two A? बस मैं लिख रहा हूं, इसको याद करो, इसको भाई मैं प्रूफ नहीं करूंगा। यह आ जाएगा two tan A upon one minus tan square A. वैसे ये कैसे आया होगा, चलो भाई साइड में लिख देता हूं, मुझे दया आ जाती है कि भाई ये ऐसे प्रूफ होगा कि in tan A plus B, ठीक है सर, आपको क्या पुट करना है, put A equal to B. पीछे के फॉर्मूले में tan A plus B में बस आपको भाई A equal to B put करना है, तो ये बच्चा ऐसे प्रूफ हो जाएगा। प्रूफ की ऐसी की तैसी, आपको इन शॉर्ट ये सारी चीजें देखो याद होनी चाहिए। ठीक है सर, बहुत याद करा रहे हो ना? हाँ बेटा बहुत याद करा रहा हूँ, जो करना हो कर लो। सर टेन टू ए, हमने कहा भाई इसको कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, बस कर देना one upon tan two A. मौका आने पे इसकी भी चीजें मैं आपको बता दूंगा। तो देखा जाए भाई साहब तीन देखो बहुत ओपी फॉर्मूले आए हैं जो आपको एकदम बच्चा याद होने चाहिए, इसके बिना आपका जीवन अधूरा है। ठीक है सर, और बताइए सर। हाँ बेटा और बताते हैं, चिंता ना करो। अब देखो भाई साहब उसके अलावा जो और फॉर्मूले आते हैं, जैसे कि भाई आ गया साइन थ्री ए, ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। अच्छा सर, हाँ बेटा, सर साइन थ्री ए कितना होता है? मैंने कहा देखो भाई ये होता है three sine A minus four sine cube A. आपको आपके करियर की कसम है, ये सारे फॉर्मूले आपको कहीं पे लिख लेने हैं, कहीं पे नहीं, फ्लैश पैड में अभी लिखते जाओ। जैसे मैं बोलूं फ्लैश पैड, तुरंत भाई साहब आपको क्या करना है, फ्लैश पैड खोलना है, उसमें एक फॉर्मूला लिख देना है। ये नहीं वीडियो के एंड में करेंगे, नहीं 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 नहीं, तुरंत लिखो। और ये भाई साहब बहुत इजी फॉर्मूला है। ओके सर, नेक्स्ट चीज आती है भाई साहब जो होता है कॉस थ्री ए, ये होता है बच्चा party four cos cube A minus three cos A. Proof की ऐसी की तैसी, आपको ये फॉर्मूला मुंह जवानी याद होना चाहिए कि भाई साहब रात में सोते वक्त भी अगर कोई जगा दे और आपसे फॉर्मूला पूछ ले आप बता पाओ, ये भी फॉर्मूला याद करना है। अरे सर हालत खराब हो गई, हमें लगा था कोई आप शॉर्टकट बता दोगे। बेटा शॉर्टकट यही है कि सारे फॉर्मूले याद करो, अदरवाइज गेम से बाहर हो जाओ बस। अच्छा सर डर गए सर। हाँ बेटा डरने की कोई भी जरूरत नहीं है। अब देखते हैं नेक्स्ट फॉर्मूला। ये फॉर्मूला होता है three tan A minus tan cube A divided by one minus three tan square A. बेटा ये फॉर्मूला जरूर याद होना ही चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। ये तीनों फॉर्मूले बच्चा पार्टी आपके एकदम दिल दिमाग में होने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं। अब देख लो भाई साहब, अगर आपको याद करने का कोई पैटर्न समझना है तो देखो ऐसे समझ सकते हो कि जो tan थ्री ए है वो है थ्री साइन ए, क्या बोला मैंने, उल्टा बोल दिया, tan थ्री ए बोल दिया। जो बच्चा साइन थ्री ए है वो है three sine A minus four sine cube A. ऐसे बच्चा पार्टी जो कॉस थ्री ए है वो होता है बेटा four cos cube A three cos A. मतलब देखो ऊपर वाले का एक तरह से माइनस टाइम्स है, बस साइन की जगह कॉस है, ठीक है ना।
अगर कभी भी कंफ्यूजन हो तो ऊपर वाला याद करो, ये कोई ओपी मेथड नहीं याद करने का, और ना मैं कोई ओपी मेथड बताऊंगा इसमें, और ना कोई भैया ऐसा कोई मेथड मैंने बनाया है। लेकिन भाई आपको याद करना है चाहे जो भी मेथड हो, three sine A minus four sine cube A, और नीचे होता है बच्चा party four cos cube A minus three cos A, और ये होता है टेन थ्री ए का फॉर्मूला। तो ये तीन भी तुरंत अभी बच्चा पार्टी फ्लैश पैड में लिख लो, और ध्यान रखो उसमें कॉमन मिस्टेक क्या है, लोग बच्चा पार्टी यहाँ पे देखो फोर लगा देते हैं, तो देखो यहाँ पे फोर नहीं लगता है, ठीक है ना, बिल्कुल इसी पैटर्न से चलते हैं। कहते हैं अच्छा फोर कॉस क्यूब आया, फोर साइन क्यूब आया, तो वो कहते हैं यहां भी फोर आना चाहिए, परंतु इस फॉर्मूले में नहीं आता है। और इसके बाद में इसका फॉर्मूला किताबों में आपको दिया हो सकता है, परंतु किताबों को नहीं मानना, बस सिंपल है one upon tan three A. Okay sir, जय बाबा की। और बताइए सर, चलो बेटा और बताने से पहले चलो मैं सबसे पहले आपको देता हूं ये सवाल। चलो भाई साहब वीडियो को पॉज करो और इस वाले सवाल को करने का प्रयास करो, ठीक है सर, करते हैं प्रयास। और जय बाबा की। चलो भाई अब देखो भाई ये क्वेश्चन कैसे होगा, उम्मीद है आपने पॉज कर लिया होगा और इस सवाल में ध्यान दे रहे होगे। तो देखो भाई साहब कोई मैं सवाल का यहाँ पे टाइप नहीं बनाने वाला, ठीक है ना यार। ये जो सिंपल सवाल है आपको करने हैं, और ये जितने भी भाई सवाल हैं करने के बाद आपको दिल दिमाग में बसाने हैं, ठीक है। मैंने कुछ भी बोल दिया इस वक्त, चलो यहाँ पे ध्यान दो। अब देखो भाई ये सवाल कैसे होगा कि देखो भाई थ्री ए इन्वॉल्व है, टू ए इन्वॉल्व है, ए इन्वॉल्व है, ठीक है सर। तो सर हम क्या कर सकते हैं, हमने कहा देखो भाई एक पैटर्न हमने ऑब्जर्व किया बच्चा पार्टी की जो थ्री ए होता है वो आता है बच्चा party two A plus A. Okay sir, अब क्या करो भाई, क्योंकि यहां पे देखो भाई हर जगह टेन लिया हुआ है, यानी सर दुनिया किसकी है, सर टेन की दुनिया है। ओके सर, यानी आप सर टेन ले लो, ठीक है सर। जैसे बच्चा पार्टी आप टेन लोगे, यहां पे आ जाएगा टेन थ्री ए बराबर आ जाएगा बच्चा party tan of two A plus A. Okay sir, अब बताओ ये क्या हो जाएगा, इसको लिख सकते हैं टेन थ्री ए। ये देखो क्या लिखा हुआ है, कौन सा फॉर्मूला, अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आप तुरंत बोलोगे कि सर ये tan of A plus B लिखा है। देखो मेरे क्यूट से सुंदर से बच्चों, ये देखो यहां पे है tan of A plus B, लाल वाला, ठीक है बच्चा पार्टी। तो देखो भाई what is tan of A plus B, तो जैसे लगाओगे देखो ये फॉर्मूला क्या होता है मेरे बच्चों, ये होता है tan ए प्लस होता है बच्चा पार्टी tan बी और डिवाइडेड बाई क्या होता है बच्चा party one minus tan A into tan B. I hope आपको समझ में आ गया होगा ये मैंने कैसे एक्सपेंड किया है, लेकिन कोई बात नहीं, आप छोटे छोटे बच्चे हो तो मैं यहाँ पे देखो फॉर्मूला भी लिख देता हूं, अगर आप पीछे नहीं समझ पाए थे तो आप दोबारा देख लो कि भाई tan of A plus B होता है tan ए प्लस होता है बच्चा पार्टी tan बी और डिवाइडेड बाई होता है वन माइनस tan ए और इंटू क्या होता है बच्चा पार्टी tan बी। तो इसको दोबारा देखो और याद करो। इस चैप्टर में जो बच्चा फॉर्मूला याद कर लेगा, बहुत आसान है, फॉर्मूला याद करना बहुत आसान होता है। प्लीज बहानेबाजी मत करना कि हमें याद नहीं होता, ये सब भाई साहब, ये सब खुद के साथ करे हुए धोखे हैं। प्लीज अपने साथ धोखा मत करो, आपको कसम है आपके करियर की, ये सारे के सारे फॉर्मूले आपको याद कर लेने हैं। अभी कमेंट करो हाँ सर कर लेंगे, करियर की कसम है, ध्यान रखना। ठीक है सर, अब यहाँ पे ध्यान दो, जैसे आप इसमें देखो क्रॉस मल्टीप्लाई कराओगे तो ये इसके साथ क्रॉस मल्टीप्लाई जैसे होगा तो देखो आप भी प्लीज पेन चलाते रहो, माइनस कितना आ जाएगा सर टेन ए इंटू कितना आ जाएगा सर टेन बी, मतलब टेन टू ए, और यहाँ पे क्या होगा मेरे बच्चों टेन थ्री ए, और ये इक्वल टू कितना होगा मेरे बच्चों टेन टू ए, और प्लस कितना हो जाएगा मेरे सुंदर से बच्चों टेन ए। ओके सर, हाँ बेटा, अब देखो भाई ये एक है, ये एक है और ये एक है, इन दोनों को इधर ले आओ तो क्या हो जाएगा सर, ये आ जाएगा टेन थ्री ए माइनस कितना हो जाएगा बच्चे टेन ए माइनस कितना हो जाएगा बच्चे टेन टू ए। ओते सर, और इन तीनों को उधर ले जाओ, ये जो तीन है अमर अकबर एंथनी, उनको उधर ले जाओ, तो ये क्या लिखा है, ये लिखा है बच्चा tan A into tan B into tan C. Okay sir, hence proved हो गया क्या, चेक करो। हाँ सर हेंस प्रूव्ड हो गया सर, जय बाबा की सर, जय बाबा की बच्चे, हेंस प्रूव्ड। ठीक है भाई, ओके सर, ठीक है, ठीक है भाई, चलो भाई सबको समझ में आ गया होगा ये सवाल कैसे किया। ठीक है, कृपया करके इस चैप्टर में ये मत सोचें कि तुमसे क्यों नहीं हुआ, मेरे करने के बाद चीज आपके दिल दिमाग में बसनी चाहिए, ठीक है ना। मुझे बिल्कुल फॉलो करते रहो, मैं यहाँ पे एट रैंडम भी सवाल कराऊंगा, आपको बस एक्सेप्ट करना है और खुद को चैलेंज करना है कि ये सवाल सीख के ही रहना है। ठीक है बच्चा पार्टी, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट चीज क्या है, कुछ भी नहीं है, चलो हम ही सवाल बना देते हैं। अब देखो बच्चा पार्टी, कभी कभार <laughs> आपसे पूछ लिया जाता है कि भाई साइन 15 डिग्री की वैल्यू बताओ, तो देखो आपको रोना नहीं है, सबसे पहली चीज है रोना नहीं है। तो देखो इसकी वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, आपको पता होगा sine of A minus B का फॉर्मूला, जो क्या होता है बच्चा, याद करो, अभी चिल्लाओ अपने घर में बैठे बैठे, sine A cos B minus क्या होता है बच्चा पार्टी, कॉस ए इंटू होता है साइन बी। होते सर, हाँ बच्चा, इनका भाई साहब पूरा सहारा है, आप इसमें ए को पुट कर सकते हो 45 डिग्री, बी को पुट कर सकते हो 15 डिग्री। ओके सर, नहीं नहीं गलत लिख दिया सर, नहीं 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 सर, इसको लिख सकते हो 30 डिग्री। तो जैसे आप पुट करोगे ये आ जाएगा बच्चा party sine of 45 degree minus 30 degree. देखो बच्चा पार्टी इस फॉर्मूले में हमने पुट किया है, तो देखो इससे क्या आ जाएगा 15, देखो ऐसे ही तो बनेगा, मतलब देखो हमने 15 को नॉन एंगल से बनाया है जिनकी वैल्यूज हमें ऑलरेडी पता है। ठीक है सर, जैसे पुट करेगा ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा sine A cos of B माइनस ये कितना है cos of A sine of B, formula लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। अब यहाँ पे बच्चा पार्टी ध्यान दो, साइन ऑफ 45 माइनस 30 ये होता है बच्चा party sine of 15 degree equal to sine 45 कितना है वन बाई रूट टू, ये कितना होता है बच्चा party root three by two minus cos 45 कितना होता है one by root two, sine thirty होता है टू। अब जैसे बच्चा पार्टी सिंप्लीफाई करेगा ये आ जाएगा root three minus one upon कितना आ जाएगा टू रूट टू। तो भाई साहब देखो ये भी जेई पूछेगा, जरूरी नहीं है, परंतु देखो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा ये वैल्यू साइन 15 की एक जगह लिख लो और इसे मेमोराइज करने का प्रयास करो। ये तुरंत आपको याद नहीं होगी, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा कि चीजें आपको याद होने लगेंगी। अब देखो भाई कॉमन डाउट क्या आता है। <laughs> कॉमन डाउट लोग कहते हैं सर आपने 45 और 30 डिग्री ही क्यों लिया, सर आप ऐसा भी तो कर सकते थे 15 बनाने के लिए। मैं पूछता हूं कैसा कर सकते थे? उसने कहा कि सर साइन 20 माइनस 5 डिग्री कर देते। मैंने कहा हाँ बेटा कर सकते थे। उसने कहा सही में? मैंने कहा हाँ। जैसे किया बच्चा party sine A cos B minus cos of A sine of B. Okay sir, अब देखो बच्चा क्या साइन 20 डिग्री की तुमको वैल्यू पता है? गूगल मत करना। क्या कॉस 5 डिग्री की वैल्यू पता है? गूगल मत करना। और वैसे ही इन दोनों की वैल्यू नहीं पता है। मतलब सर ये नोन एंगल्स <coughs> हमको नहीं पता है, ये एंगल्स हमारे लिए बच्चा नोन नहीं है, इसलिए हमने इसमें नहीं तोड़ा। यानी देखो हम क्या कहना चाहते हैं कि जब भी कभी आपको ऐसी चीजों की बच्चा पार्टी देखो वैल्यू निकालनी है तो देखो आपको क्या करना है। हाँ सर क्या करना है, सर सर क्या करना है? मैंने कहा भाई साहब कभी भी निकालनी है तो ए और बी क्या होने चाहिए, नोन एंगल्स होने चाहिए। Known angles, they must be known angles. Okay sir, हाँ बेटा, ओके सर, हाँ बेटा। तो ये भाई साहब आपको ध्यान रखना है। और देखो यहाँ पे मैं सितारा लगा रहा हूँ कि इसको फ्लैश पेन में लिख दो तुरंत, ठीक है, क्या पता याद ना हो इसकी वैल्यू, परंतु अगर आप अच्छे से पढ़ते रहोगे तो एक दिन ऐसा आएगा कि चीजें आपको याद हो ही जाएंगी, ठीक है। अरे ये तो सितारों पे सितारा बन रहा है, चलो अब सही, ठीक है भाई, समझ में आ गया तो कमेंट करो हाँ सर, तुरंत अभी करो हाँ सर। चलो भाई <laughs> अब देखो भाई साहब, अब ये क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, जरा इसको तुरंत अभी करके दिखाओ, कॉस ऑफ 15 डिग्री, <coughs> ठीक है भाई। वीडियो को पॉज करो, जैसे कर लो, टाइम स्टैम्प लगाओ, बोलो सर खुद से किए हैं, हम समझ जाएंगे तुम भोगाली बाबा हो। अब देखो बच्चा पार्टी, आप लोग पहली बार पढ़ रहे हो तो देखो मैं इसको कैसे करूंगा, इसको लिखूंगा बच्चा पार्टी कॉस नोन एंगल्स का सब्ट्रैक्शन, नोन एंगल्स, ठीक है सर। अब एक चीज बताओ, यहाँ पे क्या है, मैंने कहा सर ये कॉस ए ठीक है सर, कॉस बी, हाँ सर। अब आपको पता है माइनस के केस में भाई देखो प्लस लगता है, ये मैंने आपको याद कराया है। ओके सर, इंटू कितना हो जाएगा, साइन ऑफ बी। अरे वाह सर, अब यहाँ पे भाई ध्यान दो, कॉस 45 कितना है, one by root two, cos thirty कितना है, root three by two, plus sine forty five कितना है, one by root two, sine thirty कितना है, वन बाई टू। सॉल्व करेगा बच्चा पार्टी तो ये आ जाएगा root three plus one upon two, two root two. तो देखो भाई ये जो एंगल है इसको भी बच्चा आप याद करने का प्रयास करो, और देखो ये अभी काम नहीं आएगा, जब कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ेंगे तो कभी कभार ये काम आ जाता है। और वैसे आईआईटी ये सारे एंगल्स की वैल्यू पहले से देता है, लेकिन हाँ फिर भी आईआईटी एक्सपेक्ट कर सकता है कि ये वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। तो या तो बच्चा पार्टी इसको आप एग्जाम में निकाल लेना, ठीक है, या तो याद कर लो, अपने फ्लैश पैड में लिख लो, जब यूज आएगा आपको खुद ही याद आ जाएगा, ठीक है बच्चा पार्टी। चलो बच्चा पार्टी नेक्स्ट चीज देखते हैं। चलो सर आ जाओ सर। हाँ बेटा आ रहे हैं। आज देखो भाई साहब फॉर्मूलों की भरमार है। अच्छा सर, हाँ बेटा आज फॉर्मूलों की भरमार है। चलो सर, अब देखो भाई साहब ये देखो तीन फॉर्मूले आते हैं जो जरूर आपको याद करने हैं। सर बहुत डर लग रहा है। अरे बेटा आईआईटी की तैयारी कर रहे हो तो भाई साहब डर तो लगेगा ही, ठीक है, आईआईटी की तैयारी में आंसू तो निकलते हैं, लेकिन भाई साहब ये सोचो एक बार आपने याद कर लिया तो जीवन में आप कितने लोगों से आगे निकल जाओगे, ठीक है। तो हिम्मत दिखाओ, याद करने का प्रयास करिए, ठीक है सर। ठीक है बेटा, रोइए नहीं, आंसू पोछो, ओके सर। अब यहां देखो भाई साहब मस्ट ट्राई क्यों लिखे हो एमएसएम, तुम्हारा भी नशा अलग लेवल पे चलता है, ठीक है सर। अब यहां पे ध्यान दो भाई, अब भाई साहब देखो ये जो फर्स्ट वाला है ना बच्चा पार्टी, हाँ सर, तो देखो यहाँ पे क्या है, tan ऑफ 60 डिग्री, ठीक है ना, यहाँ पे हर जगह देखो डिग्री है 60 डिग्री, ठीक है, ये रेडियंस नहीं है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जरा, ये सारे के सारे क्या है डिग्री है, हम देखें डिग्री नजर आ रहा है, हाँ आ रहा है, ये देखो सारे के सारे बच्चा पार्टी डिग्री है, ठीक है, 60 डिग्री, जहां जहां आप देख रहे हो वो डिग्री है, डिग्री है, डिग्री है, ठीक है सर, ठीक है भाई। चलो सर, सर इसे प्रूव करते हैं। हाँ बच्चा आ जाओ। अब देखो भाई जो फर्स्ट वाला है इसको प्रूव करते हैं, tan of 60 plus alpha. बस ध्यान से सुनते रहना, बस ध्यान से सुनते रहना, सवाल करना आना चाहिए लेकिन फॉर्मूला जरूर याद करना है, ठीक है भाई। प्रूफ इसका भूल भी जाओ तो ऐसी की तैसी, लेकिन प्रूफ करना आपको सुनना जरूर है, क्योंकि ये प्रूफ खुद एक सवाल है। लेकिन इन सब चीजों का जो जेई में सवाल आए हुए हैं ये सारे फॉर्मूले बच्चा पार्टी डायरेक्टली यूज हो जाते हैं, ठीक है सर। अब यहाँ पे ध्यान दो, tan of 60 degree plus alpha, तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे भैया, फॉर्मूला क्या था मेरे बच्चे, tan A plus था tan B, ठीक है, divided by 1 minus tan A, और इंटू कितना था टेन बी। बेटा ये फॉर्मूला होता है, ठीक है, ये याद ही करना है। ये tan of A plus B क्या होता है, tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. तो टेन सिक्सटी माइनस अल्फा, मैंने कहा ये होता है टेन ए ओके माइनस कितना होता है tan B okay divided by कितना होता है वन प्लस, ठीक है सर, ये होता है टेन ए इंटू होता है टेन बी, ठीक है सर। अब तीसरा क्या है, मैंने कहा देखो भाई तीसरा है tan of alpha, okay sir. हाँ बेटा, अब जरा बच्चा पार्टी सब लोग यहाँ पे ध्यान देना, ठीक है, बिल्कुल हिम्मत के साथ, आप लोग भौकाली बाबा हो ना, बिल्कुल मत डरना। अब देखो भाई जैसे इसको सिंप्लीफाई करेगा, अब देखो भाई सबसे पहली चीज क्या है मेरे बच्चे, टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, ये होता है टेन अल्फा डिवाइडेड बाई ये होता है one minus root three into कितना होता है टेन अल्फा, ओके सर। हाँ बेटा ये कितना होता है सर, ये होता है root three minus tan of alpha, शायद आपको दिख रहा होगा, ठीक है सर, और डिवाइडेड बाई क्या होता है बच्चा party, one plus root three into tan of alpha, ठीक है सर। और पूरे में क्या मल्टीप्लाई है मेरे क्यूट से बच्चों, tan of alpha, okay sir, equal to, ठीक सर। अब देखो बच्चा पार्टी क्या होगा, जब ये ऊपर वाले देखो मल्टीप्लाई होंगे, हाँ सर ये ऊपर वाले मल्टीप्लाई होंगे, तो a plus B into A minus B लिखा है, तो आपको पता है A square minus B square, तो देखो रूट थ्री का स्क्वायर आएगा बच्चा पार्टी देखो थ्री, और टेन अल्फा का होल स्क्वायर आएगा बच्चा party tan square alpha, okay sir, okay sir. और किससे मल्टीप्लाई हो रहा है बच्चा पार्टी, टेन अल्फा से, तो बाहर लिखो देखो बच्चा party tan of alpha divided by, अरे अरे हाँ, डिवाइडेड बाई नीचे क्या है भाई, यहाँ पे लिखा हुआ है a minus B A plus B, तो देखो भाई वन का स्क्वायर होगा वन और रूट थ्री अल्फा का होल स्क्वायर तो आपको पता ही है, तो ये आ जाएगा भाई one minus three tan square alpha, okay sir. अब देख लो भाई जैसे आप इसको इसमें मल्टीप्लाई आप करोगे तो देखो ये कितना आ जाएगा, अच्छा सर बताइए, देखो सर कितना आ जाएगा, सर ये आ जाएगा आपका थ्री टेन अल्फा, ठीक है, minus tan cube alpha upon one minus three tan square alpha. और आप पीछे वो देख सकते हो, अभी मैं दिखा सकता हूँ। अगर आपने बच्चा देखो फ्लैश पैड में ये सारी चीजें लिखी होंगी तो देखो ये सब चीजें आप तुरंत फ्लैश पैड में देखकर या सोचकर, आपने अगर याद कर लिया होगा तो सोचकर, लिखा होगा तो आपको ज्यादा स्लाइड्स पीछे नहीं जाना होगा, वीडियो को पीछे नहीं करना होगा, आपको ये फॉर्मूला याद होगा। देखो बच्चा ये फॉर्मूला मैंने यहाँ पे देखो कराया है, मैंने कहा था बेटा just learn tan A minus tan cube A थ्री टाइम्स है, one minus three tan square A. ये बेटा वैल्यू किसके बराबर होती है, ये वैल्यू होती है टेन थ्री अल्फा के बराबर, ठीक है बच्चा पार्टी, हेंस प्रूफ। तो देखो इसको हम लोग याद कैसे करते हैं बच्चा पार्टी, हम इसको ऐसे याद करते हैं कि भाई 60 डिग्री अल्फा में 60 ऐड किया, या फिर 60 में अल्फा ऐड किया, 60 में अल्फा सब्ट्रैक्ट किया और टेन अल्फा इसको मल्टीप्लाई करा है। तो देखो भाई ये बहुत ही बच्चा पार्टी फेमस पैटर्न है जो आपको बच्चा पार्टी जरूर याद करना है, क्योंकि आप सब बहुत प्यारे से बच्चे हो, ठीक है ना, आपको जीवन में सक्सेस पानी ही है, ठीक है, हर बच्चा हर बच्ची सक्सेस ही पाना चाहता है, लेकिन तब भी बच्चा पार्टी कुछ ही लोगों को सक्सेस मिलती है। रीजन क्या है? जस्ट because वो जो कुछ लोग होते हैं जिन्हें सक्सेस मिलती है, वो भाई साहब जो उनका मेंटर उनसे कहता है करने के लिए वो करते हैं। तो बच्चों प्लीज हमारी बात मान लो, हमारी मतलब हम, मैं मतलब हम, यानी एमएसएम। तो भाई साहब ये ध्यान रखो, ये सारा फॉर्मूला बच्चा अगर याद कर लोगे ना, बस मैं आपसे एक चीज माँगता हूं आज के Lecture में, सारा फॉर्मूला याद कर डालो। अगर आप सारा फॉर्मूला याद कर डालोगे ना, आप भाई साहब trigonometry के बॉस बन जाओगे। और ये चैप्टर बॉस बनने के बाद यही सारी चीजें बच्चा पार्टी आगे चल के कैलकुलस में फिर काम आएँगी, ठीक है। तो बच्चा प्लीज याद कर लो, और प्लीज आपको आपके करियर की कसम है, अगर आप सीरियस स्टूडेंट हो, लाइफ में अगर कुछ करना चाहते हो, तो बच्चा पार्टी प्लीज ये सब अपने फ्लैश पैड में लिख लेना और रोज देखना, ठीक है ना यार। मैं बहुत सीरियस हूं तुम लोग के लिए, तुम हो कि नहीं अब वो अब तुम जानो, ठीक है भाई। चलो सर, अब भाई साहब ये जो सेकंड वाला है, आप वीडियो पॉज करो, अगर कर लिया है तो तुरंत बच्चा पार्टी आप टाइम स्टैम्प लगा के बोलो सर हमने खुद से किया था। तो देखो भाई वेरिएशन आप समझ गए होंगे, ऊपर देखो टेन थ्री अल्फा है, नीचे देखो जो टेन में जो कांड हो रहा था वही बच्चा पार्टी देखो साइन में कांड हो रहा है, ठीक है सर। 60 डिग्री में अल्फा ऐड है, 60 डिग्री में अल्फा सब्ट्रैक्ट है, फिर यहाँ पे अल्फा है, और ये क्या है sir, sine three alpha divided by four है, जबकि ऊपर देखो डिवाइड बाई फोर नहीं है, ठीक है सर। इसको भी करते हैं, चलो आ जाओ मेरे बच्चा, ठीक है भाई, I hope आपने कर लिया होगा खुद से। अब देखो भाई यहाँ पे दिया हुआ है sine of 60 degree plus alpha, sine of 60 degree minus alpha into sine of alpha, ठीक है सर। अब जरा बच्चा ध्यान देना सर, ये लिखा है sine of A plus B, यानी ये क्या होगा, साइन ए कॉस बी, ठीक है सर, प्लस क्या होगा, कॉस ए साइन बी, ठीक है सर, हाँ बेटा यही है, समझ गया ना भाई, sine A plus B, sine A cos B, cos A sine B. अब भाई साहब इनके पास आ जाओ, ये होता है बच्चा party sine of A cos of B minus cos of A sine of B, और इनटू कितना होगा भाई, साइन ऑफ अल्फा।
ठीक सर, अब जरा यहाँ पे बच्चा पार्टी हर कोई ध्यान देना। हाँ सर, देखो सर ये है sine sixty cos sixty, sine sixty cos sixty, ठीक है भाई। अब यहाँ पे जरा हर कोई ध्यान दो, अब जैसे यहाँ पे पुट करोगे तो ये आ जाएगा देखो भाई root three by two cos alpha minus sine alpha divided by two, okay sir, into ये क्या है भाई कॉस ऑफ अल्फा इंटू आ जाएगा root three by two minus cos sixty होता है बच्चा पार्टी हाफ, तो ये हो जाएगा sine alpha by two into हो जाएगा क्यूट से बच्चों sine of alpha. Okay sir, बस देखो भाई इसको सिंप्लीफाई मैं कर रहा हूं और देखो सारी वैल्यूज पुट कर रहा हूं, प्लीज समझ में आ रहा है ना आपको। तो देखो भाई ए माइनस बी, यहाँ पे बच्चा प्लस होना चाहिए, सॉरी, ठीक है भाई, और ये देखो सेम है, तो ये क्या लिखा है सर, ये लिखा हुआ है A plus B into A minus B. तो सर जैसे सॉल्व करोगे क्या आ जाएगा, सिंगल टिक का स्क्वायर आएगा तो इसका स्क्वायर हो जाएगा बच्चा three cos square alpha by four और माइनस आ जाएगा बच्चा party sine square alpha divided by four. Okay sir, और इनटू कितना दिया हुआ है साइन ऑफ अल्फा। आपको समझ में आ रहा है बच्चों। तो देखो trigonometry में अगर आपको बहुत अच्छा स्टूडेंट बनना है तो एक चीज ध्यान रखो, कैलकुलेशन से नहीं डरना है, ठीक है भाई। कैलकुलेशन से डर गए, पेन चलाने से डर गए, तो अब my dear trigonometry is not for you, ठीक है। ओके सर, अब देखो बच्चा पार्टी हम लोग देखो क्या करने वाले हैं सर, इस कॉस स्क्वायर अल्फा को हम लोग पुट कर देते हैं one minus sine square alpha, ठीक है सर। तो सॉल्व जैसे करोगे कितना आ जाएगा, three times one minus sine square A, ठीक है भाई, माइनस आ जाएगा साइन स्क्वायर ए, ठीक है सर, इंटू ये कितना आ जाएगा साइन अल्फा, ओके। और देखो होल डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, अगर आप बच्चा होल डिवाइडेड बाई अगर आप देखोगे तो ये हो जाएगा फोर, ठीक है भाई। अब देखो बच्चा पार्टी क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई करो, जैसे सिंप्लीफाई करोगे तो देखो मुझे दिख रहा है ये कितना आएगा। अब आप भी इसको सिंप्लीफाई, इसको बाद में मल्टीप्लाई करना, पहले सिंप्लीफाई करो, ठीक है। तो देखो भाई जैसे आप इसको सिंप्लीफाई करोगे बच्चा पार्टी, तो देखो ये आ जाएगा आपका three minus four sine square A, और बाहर क्या मल्टीप्लाई हो रहा है, ए नहीं था सॉरी अल्फा था, और इनटू कितना हो जाएगा बच्चा साइन ऑफ अल्फा, और होल डिवाइडेड बाई हो जाएगा फोर। अब जैसे सॉल्व करोगे तो आप समझ ही गए हो, three sine alpha minus four sine cube alpha whole divided by बच्चा पार्टी फोर। जैसे आप करोगे तो ये हो जाएगा देखो साइन थ्री अल्फा और ये होल डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा फोर, हेंस प्रूफ्ड। तो देखो भाई प्रूफ करना आना चाहिए, क्यों? इससे आपको ये पता लगता है कि आपको ये सारे फॉर्मूले आते हैं कि नहीं आते हैं, sine A plus B, sine A minus B, sine of A something multiply करके साइन थ्री अल्फा। लेकिन भाई फाइनली ये जो रिजल्ट है ना बच्चा, ये रिजल्ट आपको ध्यान होना चाहिए, ठीक है मेरे क्यूट से बच्चों। अब देखो भाई साहब नेक्स्ट चीज क्या आती है, देख लो भाई थर्ड वाला हम लोग प्रूफ करेंगे।
तो देखो ये भी देखो सेम पैटर्न पे है, cos 60 degree plus alpha, cos 60 degree minus alpha into cos of alpha. तो ये बताओ किसके बराबर होता है, cos 3 अल्फा बाई 4 के बराबर। ठीक है सर, आ जाइए सर, आ जाओ मेरे बच्चे। चलो तीसरा करते हैं। तो देखो भाई जल्दी से प्रूव करो, पॉज करके और कमेंट करो अगर आपने कर लिया है। ठीक है भाई, चलो इंटू क्या है, cos of 60 minus alpha into आ जाएगा बच्चा party cos of alpha. LHS उठाए हैं तो देखो ये दिया है cos of A plus B, common mistake क्या है, लोग लिखेंगे कॉस ए कॉस बी, ठीक है बच्चा पार्टी, फिर लिखेंगे प्लस, जबकि होता माइनस है, माइनस ऑफ होता है बच्चा party sine A sine B. ठीक है सर, उसके बाद इसको लिखोगे, हाँ सर ये क्या हो जाएगा, मैंने कहा ये हो जाएगा बच्चा party cos A cos B minus है तो हम लोग बच्चा लिखेंगे प्लस, ये हो जाएगा sine A sine B. Okay sir, किससे मल्टीप्लाई है, कॉस ऑफ अल्फा का। ठीक है सर, अब देखो बच्चा पार्टी सबको पता है कि देखो कॉस 60 की वैल्यू कितनी होती है, साइन 60 की, जिसको नहीं पता है भाई अब याद कर लो, क्लास नाइन टेंथ में वैसे आपको याद कराई गई है। ठीक है सर, जैसे वैल्यू पुट करोगे ये कितना आ जाएगा, cos alpha by two minus root three sine alpha by two. समझ रहे हो बच्चों, देखो सारी वैल्यूज मैं पुट कर रहा हूं, और यहां पे कितना आ जाएगा कॉस अल्फा, फिर से 60 हाफ हो गया है, और यहां पे कितना आ जाएगा root three sine alpha whole divided by two, और इंटू क्या आ जाएगा कॉस ऑफ अल्फा। ठीक है सर, अब बच्चा पार्टी ध्यान दो, A plus A minus B A plus B. Okay sir, अब भाई साहब फिर से ऐसे मल्टीप्लाई करोगे, पहला का स्क्वायर माइनस दूसरे का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा भाई cos square alpha by four minus three sine square alpha by four. समझ में अगर यहां तक आ रहा है तो भाई अभी टाइम स्टैम्प लगा के लिखो, हाँ सर आ रहा है। अब देखो भाई फिर से हम लोग क्या करेंगे सर, ये साइन स्क्वायर अल्फा जो आपने येलो से करा हुआ है इसकी जगह बच्चा पार्टी हम लोग पुट कर सकते हैं one minus cos square alpha. कितना मजा आ रहा है सर, कितना कैलकुलेशन है सर। सर क्या मैं पढ़ाई करना छोड़ दूं? हाँ बेटा छोड़ दो तुम, अगर कैलकुलेशन करने में बिल्कुल भी मजा नहीं आ रहा है तो। अब यहां पे ध्यान दो भाई, ये हो जाएगा cos square alpha minus three times one minus cos square alpha divided by बच्चा पार्टी कितना होगा फोर, और ये किससे मल्टीप्लाई होगा कॉस ऑफ अल्फा से। ठीक है सर, <laughs> ओके सर। अब देखो मेरे क्यूट से बच्चों, इसे और सिंप्लीफाई करो, ये आ जाएगा बच्चा party three cos square alpha, four हो जाएगा सॉरी, पूरा सिंप्लीफाई तो कर ही लोगे आप लोग। तो भाई ये आ जाएगा four cos square alpha minus three, और बच्चा पार्टी बाहर क्या मल्टीप्लाई हो रहा है, cos of alpha divided by four. Okay sir, अब जैसे मल्टीप्लाई करोगे तो बच्चा पार्टी ये हो जाएगा four cos cube alpha minus three cos alpha whole divided by four. अब मेरे क्यूट से बच्चों आप जानते हो ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है भाई साहब cos three alpha whole divided by four. तो बच्चा पार्टी देखो फिर से प्रूफ इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप पेन चलाना बहुत इंपॉर्टेंट है trigonometry में भाई, प्लीज पेन चलाना। मैं आपको दिल से दुआ दूंगा जो बच्चा पेन चला के सब खुद से कर रहा होगा, ठीक है भाई। तो दुआओं के लिए, दुआएं अभी नहीं दिख रही होंगी कि मेरी दुआ आपको लग रही कि नहीं लग रही है, पर भगवान हमारा साथ देगा, मेरी दुआ तुम्हारे तक लगेगी। तो बच्चा पार्टी देखो ये सब आपको प्रूफ कर लेना है, ठीक है सर। यानी कि सर अब तक जितना आपने पढ़ाया सर उसकी सर समरी बताओ, ये बेटा बाद में करेंगे, ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट वो नहीं है। अच्छा सर हाँ, अब देखो भाई साहब क्या है, बाद में करेंगे, मतलब कर लेंगे, टेंशन मत लो। ये स्लाइड मैंने अभी हटाई है जो आपको ने देख ली थी। तो देखो भाई कितनी समरी है, मैंने कहा टेंशन ना लो, समरी ये है अब तक जितना आपने पढ़ा है। पहली चीज सारे फॉर्मूले बच्चा पार्टी आपको ध्यान होने चाहिए, आपके फ्लैश पैड में होने चाहिए, साइन ए प्लस बी का, sine of A minus B का, ओके मेरे सुंदर बच्चों, और साथ में साइन टू ए का, ये सारे फॉर्मूले बच्चा याद होने चाहिए, जो मैं यहाँ पे नहीं लिख रहा हूं। तुम्हें लग रहा था कि मैं लिखूंगा, नहीं बेटा मैं बहुत लिख चुका हूं, अब तुम्हारी बारी है लिखने की। कॉस ए प्लस बी का, cos of A minus B का, उसके बाद में क्या है बच्चा पार्टी, कॉस ऑफ टू ए का, फिर आता है बच्चा पार्टी कॉस ऑफ थ्री ए का, ठीक है सर। और बताओ सर, मैंने कहा भाई tan of A plus B का, उसके बाद में क्या होता है बच्चा party tan of A minus B का, उसके बाद क्या होता है बच्चा पार्टी tan ऑफ टू ए का, tan ऑफ थ्री ए का। ये भाई साहब इतना फॉर्मूला आपको पूरा याद करना है एक जगह लिख के, ठीक है बच्चा पार्टी। और देखो नेक्स्ट चीज क्या है, अभी देखो तीन फॉर्मूले हमने करे, कौन से, sine of 60 degree plus alpha, sine of, देख रहा हूं 60 डिग्री से शिफ्टिंग चल रही है, इनटू साइन ऑफ अल्फा, तो ये होता है बच्चा party sine three alpha whole divided by four, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्या है, cos of 60 degree plus alpha, cos of 60 degree minus alpha, cos of alpha equal to होता है बच्चा party cos three alpha divided by four, ठीक है भाई। और हाँ, जो कॉमन मिस्टेक आप लोग कर सकते हो वो ये है कि tan में भी आप डिवाइड बाई फोर कर दोगे, तो बच्चा प्लीज कॉमन मिस्टेक मत करो, इतना आपको आना चाहिए, ठीक है भाई साहब। फिलहाल के लिए अगर आगे चैप्टर को स्मूथली आपको रन करना है तो इसको आप ऐसे भी प्रूव कर सकते हो कि दोनों को डिवाइड कर दो, ये मिलके ये वाला टेन देंगे, ये डिवाइड होके ये वाला टेन देंगे, ये डिवाइड होके ये वाला टेन देंगे, और जब आप इन दोनों को डिवाइड करो देखो फोर से फोर कटेगा, आ जाएगा टेन थ्री अल्फा।
हाँ ठीक है भाई, तो ये कितना आ जाएगा टेन थ्री अल्फा। तो देखो आगे का चैप्टर अच्छे से आए तो आपको ये प्लीज याद करना है। अगर आपने ये सारे फॉर्मूले याद कर लिए हैं, आप अपने करियर को लेके बहुत ज्यादा सीरियस हो, तो प्लीज अभी टाइम स्टैम्प लगा के बोलो हाँ सर याद कर लिए हैं, ठीक है। तो मैं अब आपको दिल से दुआएं दूंगा, ठीक है, मेरी दुआओं के लिए, ठीक है भाई। I hope बच्चा पार्टी सबको ये क्लियर हो गया होगा। हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ मेरा बेटा। अब देखो अच्छा भाई बहुत ओपी सवाल है, चलो करके दिखाओ बच्चा पार्टी। दो मिनट के लिए हर कोई भाई इसको, ये दोनों जो पार्ट हैं आप दो दो चार मिनट इसमें ले सकते हो, ठीक है। देखो सारी डिग्रीज हैं, ठीक है भाई, सारी डिग्रीज हैं, ये मिसप्रिंट है, मैंने इसको लगा दिया है। चलो बच्चा दो मिनट के लिए इसको ब्रेक लो, दो दो चार मिनट के लिए। फिर अगर आंसर आ गया है तो अभी का टाइम स्टैम्प लगा के आप आंसर लिखो, अदरवाइज नहीं आया तो कोई बात नहीं, मुझसे समझ लो, फिर टाइम स्टैम्प लगा के लिखो हाँ सर आ गया। तो देखो भाई ये वाला क्वेश्चन हम लोग कैसे करेंगे, तो देखो भाई अगर आप इसमें पहचानो, अगर क्या पहचानना ही है आपको बच्चा पार्टी, तो देखो अगर आप इसे पहचानो मतलब पहचानना ही है, ये जो लिखा हुआ है बच्चा 75 डिग्री, इसको हम लोग लिख सकते हैं बच्चा 60 डिग्री प्लस 15 डिग्री, बिल्कुल सही सर। ये जो है 45 डिग्री, इसको बच्चा पार्टी हम लोग लिख सकते हैं sine of 60 degree minus 15 degree, और ये जो भाई साहब है इसको हम लोग लिख सकते हैं बच्चा पार्टी साइन ऑफ 15 डिग्री, ठीक है सर, हाँ बेटा। अब देखो भाई इसको अगर आप मानोगे अल्फा, ठीक है सर, तो ये क्या लिखा है, ये लिखा हुआ है सर देखो 60 डिग्री माइनस अल्फा, और, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है 60 डिग्री प्लस अल्फा। तो मेरे क्यूट से बच्चों आप ये फॉर्मूला पहचान सकते हो, ये फॉर्मूला किसका है मेरे बच्चे, ये होता है sine three alpha whole divided by four का, ठीक है मेरे बच्चे। तो देखो ये हो जाएगा साइन ऑफ थ्री अल्फा कितना हो जाएगा, थ्री टाइम्स अल्फा हो जाएगा 45 डिग्री डिवाइडेड बाई फोर, और सॉल्व करोगे तो ये बेटा होता है वन बाई रूट टू, ये आपको याद होना चाहिए। तो ये आ जाएगा बच्चा party one by four root two. I hope and I wish कि बहुत लोगों का ये क्वेश्चन सही हुआ हो, ठीक है सर। सर नेक्स्ट क्वेश्चन, मैंने कहा भाई फर्स्ट हो गया है तो देखो सेकंड आप खुद ही अटेम्प्ट कर सकते हो। तो देखो बच्चा पार्टी सेकंड कैसे अटेम्प्ट करोगे आप लोग, इसको क्या लिख दोगे, देखो भाई इसको लिख सकते हो जो पहला दिया हुआ है, जो आपको साइन ऑफ फाइव डिग्री दिया हुआ है मेरे क्यूट से बच्चों, इसको आप ले लो बच्चा पार्टी बीटा। क्या ये बीटा दिखाई दे रहा है? बहुत हल्का दिखाई दे रहा है, चलो कोई बात नहीं, थोड़ा सा इसे अच्छे से दिखाया जाए। इसको ले लो बच्चा पार्टी बीटा।
अब दिख रहा है सर। सर ये क्या लिखा हुआ है? मैंने कहा ये लिखा हुआ है बच्चा party 60 degree plus beta. Okay sir, ये क्या लिखा है? मैं कहूंगा ये लिखा हुआ है बच्चा party 60 degree minus beta. Okay sir, तो सर बताओ इसका आंसर क्या होता है? मैंने कहा इसका आंसर होता है बच्चा sine three beta divided by four. अब एक चीज बताओ, what is sine three beta? ये आता है बच्चा party sine of 15 degree divided by four. तो देखो बच्चा यहीं पर यूज आ गया सरप्राइज। तो बच्चा पार्टी इसकी वैल्यू जो साइन 15 डिग्री की है वो मैंने कहीं पे निकाली थी, वैसे मुझे याद है root three minus one upon two root two. तो भाई साहब इसको भी आप याद ही कर लो। देखो भाई साइन 15 डिग्री आया था root three minus one upon two root two. तो मेरे क्यूट से बच्चों इसको जैसे आप वैल्यू यहां आप पुट करोगे तो ये आ जाएगा मेरे क्यूट से बच्चों root three minus one upon two root two, मतलब ये आ जाएगा एट रूट टू और यही हो जाएगा आंसर। ठीक है सर, बिल्कुल सही बेटा। अब जरा यहाँ पे सब लोग ध्यान देना। हाँ सर, अब देखो भाई ये वाला क्वेश्चन हर कोई अटेम्प्ट करो, ठीक है। चलो सर इसको अटेम्प्ट करते हैं। मैं आपकी पारी खत्म हो गई, नाउ मेरी चांस आती है। देखो भाई ये वाला सवाल कैसे करेंगे। अब देख लो इसमें थोड़ा सा चीज जरा ऑब्जर्व करो, थोड़ा सा बच्चा ये डिफरेंट सवाल है, आपको कैसे पता चलेगा ये भाई अभी सेकेंडरी बात है, फिलहाल आपको देखना है कि सर जो है आपके कैसे कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है भाई। अब जैसे यहां पे दिया हुआ है tan of six degree tan sixty six degree, तो देखो बच्चा पार्टी इसको मैं कर देता हूं tan सिक्स डिग्री, इसको कर देता हूं बच्चा पार्टी tan सिक्सटी सिक्स डिग्री, जो बाकी बच्चा है उसको चलो थोड़ा सा स्पेस लेके लिख देता हूं tan forty two degree, और यहां पे कर देता हूं बच्चा tan ऑफ 78 डिग्री। तो देखो भाई ऑब्जर्व करिए और समझिए कि अगर ये एंगल है अल्फा तो ये क्या लिखा हुआ है 60 डिग्री प्लस अल्फा होते सर, और साथ में आपको ये समझ में आ रहा है कि सर यहां पे 60 माइनस अल्फा का tan नहीं है। कैसे सर? यहां पे गौर करिए, इसको बोल सकते हैं आप 60 degree minus 18 degree, okay sir, और इसको लिख सकते हैं 60 degree plus 18 degree, okay sir. तो देखो आपको ये बहुत अच्छे से पता चल रहा है कि यहां पे ये दिया है 60 माइनस बीटा, ये बच्चा पार्टी दिया है 60 प्लस बीटा, यानी आपको क्या चाहिए tan बीटा। यानी सर हम लोग क्या करें, मैंने कहा देखो भाई tan बीटा से ही मल्टीप्लाई करिए और डिवाइड भी किससे करिए tan ऑफ 18 डिग्री से। ओके सर, हाँ बेटा, अब आपको समझ में आ रहा होगा कि ये जो एंगल है इसको मानो 60 माइनस बीटा, तो ये क्या हो जाएगा बच्चा पार्टी 60 प्लस बीटा, और ये क्या हो जाएगा बच्चा पार्टी बीटा। आई होप यहां तक आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है सर। अब यहां पे ध्यान दो मेरे बच्चों, यहां पे देखो 60 माइनस अल्फा नहीं है, तो देखो अल्फा अगर 6 डिग्री है तो यहां पे आपको मल्टीप्लाई करना होगा tan ऑफ 60 माइनस अल्फा से।
अरे रे रे रे, हाँ बेटा tan 60 माइनस अल्फा से, और देखो आपको ये डिवाइड भी किससे करना होगा, tan of 60 माइनस अल्फा से। हाँ सर, ओके बेटा। अब यहाँ पे ध्यान दे दीजिए, ये जो ऊपर जितना आप देख रहे हो ये वाली चीज जितनी देखो ये वाली चीज आप देख रहे हो, tan alpha, tan 60 plus alpha, tan 60 minus alpha, तो ये होता है बच्चा tan 3 अल्फा। ओके सर, नीचे क्या दिया है, मैंने कहा जैसे दिया है लिख दो, ये हो जाएगा tan of 60 minus alpha into, अब यहाँ पे बच्चा पार्टी हर कोई आ जाओ, यहाँ पे जैसे पहुंचोगे तो ये दिया है tan of 60 minus beta, tan of 60 plus beta, और ये दिया है tan of बीटा, तो ये बच्चा पार्टी हो जाएगा tan of 3 बीटा, और नीचे क्या है tan of 18 डिग्री। हाँ सर, अब एक चीज बताओ बेटा, यहाँ पे बीटा की वैल्यू कितनी है मेरे क्यूट से बच्चों, तो देखो आपको पता है कि इसमें बीटा की वैल्यू 18 डिग्री है और अल्फा की वैल्यू बच्चा पार्टी 6 डिग्री है। हाँ सर, यानी जैसे आप यहाँ पे देखो ये सारी चीजें पुट करोगे तो आपको पता है tan of 3 अल्फा, 3 अल्फा कितना हो जाएगा 18 degree. Okay sir, tan of 60 minus alpha put करो, ये हो जाएगा बच्चा party tan of 54 degree to tan 3 beta put करो, ये भी हो जाएगा tan ऑफ 54 डिग्री, और डिवाइड किससे कर रहा हूँ, tan ऑफ 18 डिग्री से। अच्छा सर, हाँ बेटा आपको दिख रहा है ना सर, ये 18 छिप गया है, चलो फिर मैं बोल देता हूँ बच्चा कि ये 18 है। अब आपको समझ पा रहे हो, 18 से 18, tan 18 गया, यहां से यहां गया, इसलिए भाई साहब इसका फाइनल आंसर आया 1। यानी देखो मैं आपको क्या बच्चा पार्टी कन्वे करना चाहता हूं कि देखो भाई लेवल 0 सवाल क्या था, लेवल 0 सवाल था कि इसको प्रूफ करो, इसका आपने रिजल्ट ध्यान किया, फिर आप आगे बढ़े लेवल 1 की तरफ, यहां पे क्या उसी को बच्चा पार्टी अप्लाई करो, ठीक है सर, लेवल 1 हो गया। फिर लेवल 2 क्या भाई साहब, इसमें कुछ मल्टीप्लाई और डिवाइड करके आपको क्या करना है भाई, ये स्टैंडर्ड फॉर्म जो मैंने फॉर्मूले आपको याद करने को कहे उसमें इसको भाई साहब बदलना है। तो बच्चा पार्टी आप प्लीज इसको तब तक लगाओ जब तक खून में ना बस जाए, और जैसे ये सवाल खून में बच्चा बस जाए आप कमेंट कर देना टाइम स्टैम्प लगा के कि सर खून में बस गया, और मैं मान लूंगा कि हाँ बच्चा खून में बस गया। अपने करियर को लेके पूरा पूरा सीरियस रहें और इस वाले सवाल से बिल्कुल फ्रेंडली हो जाएं कि मैंने यहाँ पे क्या क्या किया है, एक एक स्टेप फॉलो करें, बिल्कुल भी ना घबराएं, एकदम भाई ऑल इज वेल होके बैठें। ठीक है बच्चा पार्टी, हाँ सर। चलो बच्चा नेक्स्ट चीज आती है, ठीक है, अब उस क्वेश्चन का कोई टेंशन ना लें। नेक्स्ट देखो मैं आपको जो सवाल देने वाला हूं वो सवाल कौन सा है, चलिए आइए दिखाता हूं कि वो सवाल कौन सा है। थोड़ी देर थोड़ा सा बच्चा हम लोग हल्के हो जाते हैं और थोड़ा जरा हल्का हल्का सवाल करते हैं। ठीक है सर, हल्का हल्का सवाल करते हैं। तो सर कौन सा हल्का हल्का सवाल करते हैं, रुको बेटा, हल्का हल्का सवाल जैसे कि भाई ये वाला सवाल, ठीक है ना। ये देखो भाई बहुत ज़्यादा हल्का सवाल है, कोई दिक्कत नहीं, वैसे तीन तीन सवाल है पर कोई बात नहीं बंधु, किसी को कोई टेंशन नहीं लेनी है। जरा हम इसे लाइन से यहाँ पे पहुंचा दें, फिर उसके बाद में हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। आजा चाचा, आजा चाचा, आजा चाचा।
चाचा आ ही नहीं पा रहे हैं, तो कभी चाचा आएंगे हैं सर? हाँ बेटा। तो देखो भाई ये सवाल करने से पहले मैं देखो कुछ चीजें आपको बताता हूँ, ठीक है। वैसे बहुत से लोग ये सवाल डायरेक्ट भी कर लेते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, आप भाई साहब एकदम देखो बिगिनर हो तो देखो एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो यहाँ पे जरा सब लोग ध्यान दीजिएगा। ये देखो ज्ञान की बात क्या है कि अगर आपको कभी दिया हुआ है tan ऑफ 90 माइनस अल्फा, ठीक है सर, 90 डिग्री माइनस अल्फा, सर ये वैल्यू कितनी होती है? मैंने कहा सर ये वैल्यू होती है, डिग्री में हटा दे रहा हूँ, वैसे डिग्री लिखा है ये आपको मैंने बता दिया है, ये होती है कॉट ऑफ अल्फा। सर कैसे पता? मैंने कहा भाई प्रीवियस टर्न में हमने ये याद किया था, ठीक है सर। अब यहां पे ध्यान दो, इसको आप लिख सकते हो बच्चों tan of 90 minus alpha, okay sir, इसको लिख सकते हो 1 अपॉन tan ऑफ अल्फा, एकदम सही सर। <clears throat> अब भाई साहब आप इसे मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है सर। जैसे आप मल्टीप्लाई करोगे तो यहां से क्या आएगा sir, tan of 90 minus alpha, बिल्कुल सही, इंटू tan ऑफ अल्फा, बिल्कुल सही, इक्वल टू 1। हाँ सर। अब देखो भाई साहब क्या हुआ, अब बाबा लोगों को चीजें टफ करने में मजा आता है, ऐसे मुझे भी मजा आता है। इसको मानता हूं एंगल ए, इसको मानता हूं एंगल बी, ठीक है सर। तो देखो यहां से सर आपको क्या रिजल्ट मिला, मैंने कहा देखो बेटा यहां से ये रिजल्ट मिला कि जो tan ऑफ ए है इंटू जो बच्चा पार्टी tan ऑफ बी है, ये प्रोडक्ट कितना होता है भाई सर, ये 1 होता है। और साथ में इसमें देखो कंडीशन क्या है कि अगर आप ए और बी को ऐड करोगे तो देखो ए प्लस बी कितना आएगा, 90 माइनस अल्फा प्लस अल्फा कितना हो जाएगा भाई, 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है सर। यानी सर tan A इंटू जो tan B है वो कितना है भाई, वो देखो प्रोडक्ट है 1, और अल्फा प्लस बी मतलब ए प्लस बी कितना है बच्चा, 90 डिग्री है, ठीक है सर। आपको देखो ये रिलेशन याद रखनी है और ये रिलेशन कैसे डिराइव करिए आपको पता है। फाइनली आपको भाई साहब ये याद कर लेना है कि tan A into tan B 1 होता है अगर एंगल का सम 90 डिग्री होता है। तो देखो भाई सोच वही है जो हम पहले से कर रहे थे, पर प्रेजेंटेशन नहीं है, ठीक है ना, एकदम नहीं है, नहीं न्यू प्रेजेंटेशन है। तो प्लीज इसको देख के डरे नहीं, अगर आईआईटी के दरवाजे तक जाना है तो इस वाले प्रेजेंटेशन को जरूर अपनाना है, ठीक है सर। सर क्या गाना बनाते हो सर, बिल्कुल सही, लेकिन भाई सितारा लगा दिया, इसे फ्लैश पैड में लिख देना, ठीक है। अब देखो भाई साहब ऐसे देखो कुछ कांड और भी किए जाते हैं, जैसे सर मैंने कहा देखो भाई ऐसे देखो कुछ कांड ऐसे भी होते हैं, रुकना एक मिनट, हाँ सर। तो देखो दूसरी चीज क्या आई कि अगर मैं आपसे पूछूं what is cos of pi minus A, अच्छा सर चलो अल्फा लिख देते हैं, ठीक है sir, cos of pi minus alpha, मैंने कहा हाँ। अब भाई साहब इसमें आप क्वाड्रेंट रूल लगाओ, ठीक है, क्वाड्रेंट रूल लगाते ही ये आपका आ जाएगा माइनस कॉस ऑफ अल्फा।
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है सर, मान लिया। ठीक है, मैंने डायरेक्ट लिख दिया, अगर आपने नहीं लगाया ऐसी की तैसी मान लो यही आया। ठीक है सर, अब क्या करें सर, मैंने कहा भाई इसको उधर ले जाओ तो इससे क्या होगा, मैंने कहा इससे होगा cos of pi minus alpha plus cos of जो अल्फा है बच्चा पार्टी, ये वैल्यू होगी जीरो। ठीक है सर, और बताओ सर, मैंने कहा देखो भाई फिर से नई प्रेजेंटेशन दिखा रहे हैं, ये ए है, ये बच्चा पार्टी बी है। हाँ इससे क्या होगा, मैंने कहा देखो भाई इससे होगा कॉस ए प्लस जो कॉस ऑफ जो बी है ये सम होगा जीरो, बिल्कुल सही। और ये जीरो कब होगा, व्हेन ए प्लस बी, हाँ भाई जब ए प्लस बी देखोगे तो ये जब ये पाई है, जैसे आप एंगल्स को ऐड करोगे तो भाई साहब ये पाई हो जाएगा। फिर से देख लो भाई, ये चीजें तो आपको पता ही है, ठीक है। तो बस अब ये देखो नई प्रेजेंटेशन है, इसको अपनाओ, कोई दिक्कत नहीं बच्चा, इसको अपनाओ, नई नई चीजें हैं, ठीक है, नई नई तैयारी है, तो ये चीज बच्चा पार्टी आपको अपनानी ही पड़ेगी। हाँ बच्चा पार्टी ये आपको अपनानी पड़ेगी। अभी ये आपको एकदम एलियन टाइप की चीज लग रही होगी, पर ये वही चीज है, इसको अपनाओ, इसको देखो, इसको किस करो, इसको अपने पास रखो, ये दोनों चीजें आपके फ्लैश पैड में आ जानी चाहिए। ठीक है भाई, ठीक है सर, ये क्यों टफ बना रहे हो, मेरी आदत है आसान बनाने की, ये अभी इसलिए इसको टफ बना रहा हूं जिसमें आगे की जिंदगी आपकी आसान रहे, तो प्लीज इसको याद कर लेना। अभी कमेंट करो हाँ सर याद करेंगे। ठीक है भाई, अब देखो बच्चा पार्टी, ये जो देखो भाई तीन सवाल हैं, और बेटा इसको हम लोग करते हैं। ठीक है सर, पहला सवाल आया, अब देखो भाई क्या है, टेन का कॉन्टिन्यूड प्रोडक्ट है, हाँ sir, tan one degree into tan two degree, देखो मैं कुछ कुछ लिख रहा हूं, इंटू टेन थ्री डिग्री, बिल्कुल सही बात है सर, ये ऐसे ही मल्टीप्लाई करते रहो, ये आ जाएगा देखो भाई टेन ऑफ 44 डिग्री, बिल्कुल सही सर। मैंने कहा देखो यहाँ जाएगा टेन ऑफ 45 डिग्री, बिल्कुल सही सर, टेन ऑफ 46 डिग्री, बिल्कुल सही सर, और यही देखो चलता रहेगा चलता रहेगा चलता रहेगा, ये आ जाएगा बच्चा पार्टी टेन ऑफ 88 डिग्री, और ये आ जाएगा बच्चा पार्टी टेन ऑफ 89 डिग्री। ठीक है सर, बिल्कुल ठीक है सर, एकदम सही बात, बिल्कुल सही बात है बच्चे। अब यहां पे ध्यान दो, अब देखो tan A into tan B, ठीक है सर, देखो दोनों येलो हैं, when A plus B is 90, दोनों को ऐड करो, वो देखो आपको दिख नहीं रहा होगा, वो 89 है, 9 का जो, जो बीच में जो ब्लैंक होना चाहिए वो गायब है, आप समझ रहे हो। Tan A into tan B, दोनों एंगल का सम कितना है, 1 डिग्री प्लस 90 डिग्री है, सॉरी 1 डिग्री प्लस 89 डिग्री है 90। तो यहां पे जरा ध्यान दो, tan A into tan B होता है 1 जब ए प्लस बी होता है 90। हाँ बहुत से लोग कॉट में कन्वर्ट करके कर देंगे, लेकिन हाँ भाई साहब मैं आपको जो आदतें पढ़वा रहा हूं वो अच्छी आदतें हैं, आप ऐसे ही करना, जिसको कॉट में कन्वर्ट करके करने देना है आप करने देना।
आप इसी को फॉलो करो, देख लेना, अभी नहीं बाद में समझ में आएगा मैंने इतनी जिद क्यों करी थी इसको याद करने के लिए। ठीक है बच्चा पार्टी, तो प्लीज मेरी बात माने, आप जितने बड़े ओपी स्टूडेंट हो, जितने भौकाली स्टूडेंट हो, प्लीज मेरी इस वक्त आप बात मान लो, ये दोनों चीज आपको याद होनी चाहिए। ठीक है सर। अब देखो बच्चा party, next game same formula sir, tan two degree, ठीक है, इससे पहले क्या है tan 88। अब देखो जब ये सब मल्टीप्लाई हो रहे हैं आपस में तो ये पिंक वाला पिंक से मल्टीप्लाई होगा। फिर से देखो 2 डिग्री 88 डिग्री कितना होगा, 90 डिग्री सम हो गया, यानी tan A into tan B हो जाएगा 1, एकदम सही बात है। फिर यहां पहुंचो tan 3 डिग्री, ठीक है, अब यहां देखो भाई इससे पहले रहा क्या होगा 87 डिग्री, क्या मानते हो, कमेंट करो इससे पहले क्या रहा होगा 87 डिग्री, तो भाई साहब ये उससे निपट लिए होंगे। ठीक है सर, मान लिया सर, अपने आगे तो मानते नहीं हो, नहीं मानूंगा मैं अपने आगे। फिर देखो 44 46, अब आप ये भी समझ रहे हो कि 44 प्लस 46 कितना होता है, 90 होता है, तो इनका प्रोडक्ट भी कितना हो जाएगा 1। यानी जरा समझ में आ गया कि पहला आखिरी 1 प्रोडक्ट, सेकंड आखिरी से दूसरा 1 प्रोडक्ट, यहां से यहां से जस्ट पहला जो मैंने नहीं लिखा है वो भी 1, और चलते चलते करते डैश डैश मतलब बीच में खूब सारे टर्म्स हैं, tan 44 और ये पीछे आएगा tan 46 तक, सबका 1 है। और भाई साहब इनकी तो भाई किस्मत ही खराब है क्योंकि ये खुद ही 1 है, यानी इसका आंसर कितना आ जाएगा 1। और मैं ये जानता हूं बहुत से लोगों ने ये भैया डायरेक्ट कर लिया होगा, लेकिन मैं आपको बड़ी लड़ाई के लिए तैयार कर रहा हूं, इसलिए आपको मेरी बात माननी है। ठीक है सर, चलो बेटा, हाँ सर, चलो भाई अब देखो आपको क्या करना है। अब बच्चा पार्टी आपको करना है ये दूसरा सवाल, ठीक है। तो देखो दूसरा सवाल आपको देखते ही लग रहा होगा कि हाँ सर लास्ट टर्न का क्वाड्रेंट रूल हमको रिवाइज करा रहे हैं। एकदम सही बात है मेरे क्यूट से बच्चों, मैं आपको क्वाड्रेंट रूल ही इसमें रिवाइज करा रहा हूं, तो कृपया करके इसको आप याद कर लें। ठीक है सर, चलो सर लग जाते हैं धंधे पानी पे। हाँ चलो भाई, अब देखो भाई ये जो दूसरा सवाल है इसमें दिया है साइन ऑफ 300 डिग्री, तो इसको कैसे लिखोगे, साइन ऑफ 270 मतलब 3 टाइम्स पाई बाई 2 प्लस कितना आएगा मेरे क्यूट से बच्चे 30 डिग्री। हाँ सर, tan 330 कैसे लिखोगे, मैं लिख रहा हूं इसको tan of 4 इंटू नाइन्टी डिग्री मतलब 360 डिग्री माइनस कितना हो जाएगा बच्चा 30 डिग्री। ठीक है सर, ऐसे ही कुछ आएगा। हाँ बेटा, फिर आता है देखो भाई सेक ऑफ 420 डिग्री, तो सेक ऑफ 420 डिग्री बच्चा पार्टी कितना होगा 4 इंटू पाई बाई टू और प्लस ये 360 हो गया, प्लस होगा 60। चलो बेटा मैं ऐसा कर रहा हूं, ये देखो सेकंड का मैं न्यूमरेटर सॉल्व कर रहा हूं, डिनोमिनेटर मैं अलग से सॉल्व करूंगा। ठीक है सर, ये आपने सेकंड पार्ट का न्यूमरेटर सॉल्व किया है। हाँ बेटा, अब देखो बच्चा नेक्स्ट चीज क्या है, आओ सर देखो नेक्स्ट चीज क्या है। यहां पे जो 3 है ये देखो भाई साहब ऑड है, एकदम सही बात है, ऑड टाइम्स 90 प्लस 30, तो ऑड का मतलब है।
ठीक है सर, इसके आगे क्या है भाई साहब, कौन सा क्वाड्रेंट है, फोर्थ क्वाड्रेंट है। तो देखो फोर्थ क्वाड्रेंट में सर साइन होता क्या है, नेगेटिव, इसलिए भाई यहाँ पे माइनस करेंगे। क्या आपको समझ में आया? ये बच्चा trigonometry का फर्स्ट Lecture है, ठीक है सर। इसके आगे इनके पास है, क्योंकि सर ये जो चीज है ये सर देखो इवन है, मतलब सर नो चेंज, आप यहाँ पे आराम से शांति से लिख सकते हो tan ऑफ 30 डिग्री, ठीक है सर। अब आप जानते हो क्योंकि ये फोर्थ क्वाड्रेंट है इसलिए फोर्थ क्वाड्रेंट में tan नेगेटिव होता है, इसलिए फिर से आप माइनस लगा दो। आपको समझ में आ रहा है। फिर से बच्चा पार्टी ये क्या है, मैंने कहा ये देखो भाई इवन है। अच्छा सर, हाँ बेटा ये देखो इवन है, तो इसका मतलब क्या है, नो चेंज होगा। तो आप इसको क्या लिख सकते हो फिर से, सेक ऑफ 60 डिग्री। अब इसका भाई क्वाड्रेंट चेक करो, 420 बाई फर्स्ट क्वाड्रेंट। अब देखो क्वाड्रेंट तक पहुंचना मैं आपको नहीं सिखा रहा हूं, ये मैं लास्ट में सिखा चुका हूं। तो जितने लोगों ने क्वाड्रेंट पहचान के इसको पूरा सॉल्व किया होगा, तो देखो सिंप्लीफाई करते ही आपका आया cos 30, tan 30, sec 60। तो cos 30 माइनस माइनस प्रोडक्ट हुआ प्लस, तो cos 30 होता है मेरे क्यूट से बच्चों, अरे अरे हाँ रूट थ्री बाई टू, आपको दिख रहा है ना बच्चे, इन टू में देखो दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, ठीक है। I am sorry छोटा लिख रहा हूँ बट कोई बात नहीं, माइनस माइनस प्लस हुआ, तो देखो ये हो जाएगा बच्चा party one by root three. Okay sir, what is sec sixty, it is two. Simplify करोगे भाई तो देखो न्यूमरेटर आ चुका है वन, ठीक है सर। और बताइए सर, और बताइए। अब देखिए भाई साहब जो नेक्स्ट चीज है वो हमें इसका देखो डिनोमिनेटर बच्चा पार्टी हमको सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट नहीं सॉल्व करना है, ठीक है सर। सर आप थोड़ा छोटा छोटा लिखो, हाँ बेटा थोड़ा छोटा छोटा लिखते हैं। तो देखो सेकंड चीज में आप डिनोमिनेटर निकालने जा रहे हो। अब देखो बच्चा पार्टी आपको डिनोमिनेटर क्या दिया हुआ है, यहाँ पे ध्यान दे दो, यहाँ पे ध्यान दे दो, tan 135, ठीक है, साइन 210, सेक 315। चलो भाई लिखो tan 135, डिनोमिनेटर में बच्चा पार्टी है tan ऑफ 135 डिग्री। इसके बाद क्या है सर, इसके बाद है साइन ऑफ 210, ठीक है सर, साइन ऑफ 210 डिग्री, और साथ में आपको क्या दिया हुआ है, साथ में बच्चा पार्टी आपको दिया हुआ है, अरे कहाँ गए बे, हाँ सेक 315 डिग्री। एकदम सही बात है मेरे क्यूट से बच्चों। तो देखो जैसे आप यहाँ पे पहुंचोगे फिर से भाई साहब वैसे ही ब्रेक करना स्टार्ट करो, इसको लिख सकते हो 1 टाइम्स पाई बाई टू मतलब 90 प्लस कितना होता है बच्चा पार्टी 45 डिग्री। फिर ये कितना होगा सर, ये होता है, अरे रे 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 अरे हाँ, साइन ऑफ 2 इंटू पाई बाई टू मतलब कितना 180 प्लस होता है बच्चा पार्टी 30 डिग्री। सेक ऑफ 315 कितना होता है बच्चा, सेक ऑफ ये होता है 4 इंटू पाई बाई टू, बिल्कुल सही, 4 इंटू पाई बाई होता है 2 पाई, और माइनस कितना करेगा भाई 45 डिग्री। आई होप बच्चा पार्टी यहां तक हर कोई पहुंच गया होगा। ये देखो बस मैं आपका क्वाड्रेंट रूल का थोड़ा रिवीजन कराना था इसलिए मैंने बीच में ये सवाल डाल दिया। तो देखो 1 क्या होता है मेरे क्यूट से बच्चों, ऑड, ये क्या है भाई साहब, इवन। आपको पता है ये भी क्या है बच्चा पार्टी, ये भी है इवन। तो आपको पता है किसमें चेंज होगा और देखो किसमें नो चेंज होगा। तो ऑड के कारण चेंज होगा तो ये आ जाएगा कॉट 45 डिग्री। कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है सर? ये सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। ये जो ओरिजिनल में जो एंगल है सेकंड क्वाड्रेंट का है, और जिसमें टेन नेगेटिव होता है इस माइनस आया है, मल्टीप्लाई इसके पास आए सर, इवन मतलब नो चेंज, लिखो सर साइन ऑफ 30। सर ये एंगल सर थर्ड क्वाड्रेंट पे है जहां पे साइन नेगेटिव होता है। देखा भाई कल का रिवीजन हो रहा है, एक साथ इतना सारा काम करा दिया। और यहां देखो भाई सेक में इवन है तो ये हो जाएगा सेक ऑफ 45 डिग्री। आपको पता है सर ये फोर्थ क्वाड्रेंट है, इसलिए सर ये देखो प्लस होगा। अब इसको सिंप्लीफाई करो, फिर से माइनस माइनस प्लस है, कॉट 45 वन है, साइन 30 कितना होता है बच्चा, हाफ होता है, माइनस माइनस प्लस हो गया, और सेक 45 कितना होता है बच्चा पार्टी, रूट टू, सेक 45 कितना होता है, हाँ रूट टू। तो ये सॉल्व करेगा भाई साहब, ये कितना आ जाएगा, ये आपका सिंप्लीफाई करते ही आ जाएगा one by root two. Okay sir, तो देख लो भाई फाइनल आंसर क्या होगा। फाइनल आंसर आपको पता है, पिछले पेज में हमने निकाला था न्यूमरेटर, यहाँ पे निकाला डिनोमिनेटर, ये आया वन, नीचे आया भाई वन बाई रूट टू, यानी कि आंसर कितना हो जाएगा मेरे क्यूट से बच्चों, आंसर हो जाएगा रूट टू। अरे सर क्या यही आएगा? हाँ बेटा देख लो, ठीक है भाई, I hope ये समझ में आ गया होगा। जितने लोगों को समझ में आ गया टाइम स्टैम्प अभी भाई साहब यहाँ पे करें और बोले सर समझ में आ गया, और जितने लोगों ने खुद से किया था वो लोग तुरंत बोल सकते हैं सर खुद से किया था। दोनों के साथ मेरी पूरी दुआएं हैं। ठीक है सर, ठीक है भाई, कैलकुलेशन मिस्टेक हो तो बता देना भाई, मैं लगवा दूंगा। वैसे I don't think कि कुछ हुआ है इसमें। अब देखो भाई साहब ये थर्ड वाली चीज आती है, cos one degree, cos two degree से लेके कॉस 180 डिग्री तक। अब देखो बच्चा पार्टी, इससे पहले मैंने आपको फिर से बोला था कि भाई देखो आदत पड़ाओ अच्छी अच्छी। तो देखो यहां पे आप देख रहे हो जब cos A plus cos B zero होता है, जब एंगल का सम होता है पाई। ठीक है सर, चलो आ जाओ मेरे बच्चा। अब देखो ये cos 1 से लेके cos 180 तक का बच्चा पार्टी सम है। ठीक है सर, चलिए सर आओ बेटा चलते हैं। चलो अब देखो भाई थर्ड में क्या है, मैंने कहा सर थर्ड में है cos 1 डिग्री प्लस कितना है cos 2 डिग्री प्लस कितना है cos 3 डिग्री। अब देखो बच्चा पार्टी ऐसे ही आप चलते रहोगे चलते रहोगे, यहां आएगा देखो cos ऑफ 89 डिग्री, फिर कितना आएगा सर, फिर आएगा देखो sir cos of 90 degree. Space नहीं है इसलिए देखो थोड़ा सा मैं डिजाइन बना देता हूं। ठीक है भाई, इसके बाद क्या इसी के साथ ऐड होगा, मैंने कहा सर इसी के साथ ऐड होगा cos ऑफ 91 डिग्री। और देख लो भाई ये ऐसे ही चलता रहेगा। और ये कितना आएगा, ये आएगा देखो cos ऑफ 177 डिग्री। फिर करोगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा cos ऑफ 178 डिग्री, और प्लस ये कितना हो जाएगा cos ऑफ 179 डिग्री। और आखिरी चीज इसके साथ क्या ऐड होनी आएगी, cos ऑफ 180 डिग्री। ठीक है, तो देखो मैंने ऐसे लिख दिया है, लेकिन आप सीधे एक लाइन में लिखो, लिख पाओ तो, अदरवाइज मेरे स्टाइल से लिख दो, आपकी मर्जी। बस हमने यही ठाना है कि हमें एकदम सही आंसर बच्चा पार्टी निकालना है। अब यहां पे जरा भैया ध्यान देना, दोनों कॉस का सम हुआ, एंगल का सम है बच्चा पार्टी 180 है सर? हाँ बेटा, एंगल का सम है 180, तो cos A plus cos B ये मिलके कितना दे देगा? जीरो। क्या मानते हो? अभी कमेंट करो, हाँ सर मानते हैं तुरंत। तो देखो भाई ये हो जाएगा जीरो। अच्छा सर और बताओ सर, मैंने कहा भाई यहां देखो फिर से दोनों कॉस का सम है और एंगल का सम है 180, तो ऐड करते ही ये भी कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। फिर यहां पे गए, कॉस का सम लेना है और देखो एंगल का सम है 180, तो ये भी कितना हो जाएगा सर? जीरो हो जाएगा। ये देखो यही हम यूज कर रहे हैं जो देखो थोड़ी देर पहले मैंने आपको पढ़ाया था, और मैं फिर से मानता हूं कि आप खुद से ही ये सोच रहे होगे माइनस में कन्वर्ट करके, परंतु आपको अगर ओपी बनना है तो मेरी बातें माननी पड़ेंगी, ठीक है। तो मेरी बातें मानो, ये इजी क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिसमें आपका बहुत हेल्प होगा, ठीक है। तो आदतें बहुत अच्छी रखनी है बच्चा पार्टी। फिर से देख लो 89 91 सम 180, और देखो कॉस का सम हो रहा है इसलिए ये भी कितना होगा? जीरो। अब आप बच्चा पार्टी बहुत अच्छे से जानते हो कि ये जो कॉस ऑफ 90 होता है ये बच्चा होता है जीरो, और देखो कॉस 180 को मेरे क्यूट से बच्चों इसे याद करो, जिसको नहीं याद है अभी याद करो, ये एक स्टैंडर्ड एंगल होता है, ये होता है माइनस वन। तो देखो जब आप सबको ऐड करोगे तो देखो हर जगह तो जीरो बन चुका है, सिर्फ बचा है एक माइनस वन, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा बच्चा पार्टी? आंसर हो जाएगा माइनस वन। इतना करा डाला लाइव झिंगा लाला, जय बाबा की। चलो बच्चों अब देखो नेक्स्ट चीज देखते हैं। हाँ सर नेक्स्ट चीज सर दिखाओ। हाँ बेटा अभी देख लेता हूँ मैं, कुछ बढ़िया सी चीज हो तो मजा आ जाएगा कराने में। हाँ सर, सर कराओ सर, मजा तो आ रहा है। हमने कहा बिल्कुल सही, शुरू तुम मजबूरी में करे थे लेकिन अब तुम्हें मजा आ रहा होगा। बस मेरी बात मानते जाओ, जैसे जैसे trigonometry के लेक्चर्स भाई होते रहेंगे होते रहेंगे, आप बाबा बनते रहोगे। अरे वाह सर बाबा, हाँ बेटा बाबा। चलो भाई इसकी वैल्यू निकालो, इस वाली देखो वैल्यू में क्या करना है, आपको एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी है मेरे बच्चों, इसकी, इसकी root three cosec twenty degree minus sec twenty degree, ठीक है भाई। चलो तुरंत वीडियो को बच्चा पार्टी आप पॉज करो और देखो पॉज करने के बाद आप भाई इसको अटेम्प्ट करो। चलो भाई मेरे ख्याल से अटेम्प्ट कर लिया होगा, जो भी आंसर आया है टाइम स्टैम्प लगा के आंसर लिख दो और फिर मेरे से चेक करो, ठीक है भाई। चलो मेरे बच्चे अब देखो भाई कॉसेक ट्वेंटी, इसको आप लिख सकते हो root three upon sine of twenty degree, ठीक है भाई, minus one upon cos of twenty degree, ठीक है सर। अब देखो भाई साहब नेक्स्ट स्टेप क्या है, आपको बहुत अच्छे से पता है कि आप एलसीएम वेलसीएम लोगे तो ये आ जाएगा बच्चा party root three cos of twenty degree, okay sir, minus sine of twenty degree, okay sir, divided by नीचे आएगा भाई साहब sine of twenty degree cos of twenty degree.
अब देखो भाई, ज्ञान की बात मैं सवालों के साथ दे रहा हूं, मैंने आपको पहले ज्ञान की बात नहीं दी। तो देखो भाई, क्या मैं ज्ञान की बात आपको देना चाहता हूं, मैं देखो ये बच्चा पार्टी आपको ज्ञान की बात देना चाहता हूं। बहुत ध्यान से यहाँ पे देखना बच्चा पार्टी कि कहीं भी अगर आपको साइन थीटा का प्रोडक्ट कॉस थीटा से दिख जाए तो सिंपल सी चीज है, हमेशा लिख देना बच्चा party sine two theta by two, हमेशा यही करना है सर। हाँ बेटा, हमेशा यही करना। अच्छा सर, हाँ मेरे बच्चे, अब यहाँ ध्यान दो, अगर कोई प्रूफ पूछे तो आपको पता है इसका प्रूफ क्या है, आप समझ ही गए होंगे। इसका आरएचएस देख लो, तो देखो इसका आरएचएस कितना होगा, साइन टू थीटा होता है मेरे क्यूट से बच्चों two sine theta cos theta divided by two. तो जैसे सॉल्व करोगे तो देखो भाई ये कटने के बाद कितना आ जाएगा, ये देखो कटने के बाद बचेगा आपका साइन थीटा इंटू बचेगा कॉस थीटा, एकदम सही है। अब ध्यान दो बच्चा पार्टी, तो देख लो भाई ये आपने एलएचएस के बराबर प्रूफ कर दिया। इन शॉर्ट ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि कोई भी सवाल हो साइन थीटा कॉस थीटा का प्रोडक्ट आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है सर। अब देखो यहाँ पे कुछ ऐसा दिख रहा है, हाँ सर इसको हम देख पा रहे हैं, वेरी गुड। अब यहाँ पे ध्यान दो भाई, sine two theta by two, तो देखो टू ऊपर चला जाएगा, बचेगा देखो root three cos of twenty degree और minus sine of twenty degree, ठीक है भाई। तो देखो बहुत सारे मेथड सिखाऊंगा, ये क्वेश्चन से ही लोग trigonometry सीखते हैं। ये ये मत सोचना कि सर कुछ ऐसा करा दें कि भाई साहब हम तुरंत सोचने लगे, नहीं भाई हम आईआईटी की तैयारी कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत बच्चा पार्टी स्ट्रगल करना होगा। तो जो जो चीजें मैं बता रहा हूं प्लीज फॉलो करो। तो देखो यहाँ पे थीटा कितना था, 20 डिग्री था, तो टू थीटा जैसे हमने करा तो देखो 40 डिग्री हो गया, साइन टू थीटा, थीटा को 20 पुट किया तो यहाँ पे देखो 40 डिग्री हो गया। अब देखो भाई साहब फिर से एक देखो ज्ञान की बात आती है, ये जो सवाल है ये देखो बहुत चुन्ने मुन्ने देखो ज्ञान से भरपूर है। तो देखो भाई साहब क्या है कि अगर कभी भी a sine theta plus b cos theta देख लो, ठीक है, हाँ सर, कभी भी a sine theta plus b cos theta देख लो तो हमेशा देखो क्या चीज करनी है, बहुत ध्यान से देखो मेरे क्यूट से बच्चों, हमेशा क्या चीज करनी है, डिवाइड एंड मल्टीप्लाई कर दो under root of a square plus b square से, है सर, हाँ बेटा, इससे डिवाइड एंड मल्टीप्लाई कर दो तो देखो क्या हो जाएगा, a upon under root of a square plus b square, ठीक है सर, इंटू हो जाएगा साइन थीटा, ठीक है सर, प्लस आ जाएगा b upon under root of a square plus b square और इंटू हो जाएगा कॉस थीटा। I hope आपको समझ में आया, ठीक है। अब देखो ये सारी चीजें देखो सॉल्विंग टेक्निक्स होती हैं जो अभी आप क्या पता पहली बार पढ़ रहे हो तो आपको थोड़ा बहुत दिक्कत फेस करना पड़ रहा हो, लेकिन भाई ये lecture आप बहुत ध्यान से देखोगे तो देखो चीजें आपकी देखो दिक्कतें दूर होती जाएंगी। इसलिए देखो बहुत अच्छे से देखो, बहुत अच्छे से देखो। तो देखो बच्चा पार्टी मैंने क्या करा, root of a square plus b square, ठीक है ना, इससे भाई बाहर मल्टीप्लाई करा और अंदर इससे डिवाइड किया, तो मैंने इसको इसके साथ सेट किया, इसको मैंने इसके साथ सेट किया। और बच्चा पार्टी ये आप हमेशा कर सकते हो। तो देखो ये मैंने बहुत ही वैसे ज्ञान दिए हैं कि भाई साहब ये दो ज्ञान सवालों में बहुत यूज होते हैं। तो ये भाई साहब दोनों जो ज्ञान है आप अपने फ्लैश पैड में रखो, क्योंकि देखो trigonometry आता सबको है। सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है, आप देखो ये मेरी बात जरूर मानोगे कि भाई सवाल नहीं होता। क्यों? क्योंकि छोटे छोटे ज्ञान उनके दिल दिमाग में नहीं होते हैं। तो भाई साहब ये जो छोटे छोटे ज्ञान है प्लीज कहीं पे जरूर लिख लो यार, प्लीज लिख लो इन दोनों चीजों को कि कहीं a sine theta plus b cos theta है तो under root a square plus b square से मल्टीप्लाई किया और उसी से मैंने डिवाइड कर दिया, ठीक है। और देखो इससे कुछ एक्स्ट्रा भी नहीं हुआ, ऐसा मत सोचना कि कुछ एक्स्ट्रा हो गया। देखो ये तो इसको देखो काट भी देगा तो सेम में आप कन्वर्ट हो जाओगे। तो आपको क्या करना है बच्चा पार्टी, आपको जो ए है उसके नीचे इसको भैया विराजमान कर दो, इसके नीचे कर दो, और हंड्रेड परसेंट ये मैं गारंटी देता हूं कि सवाल आपसे हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे भाई साहब इसका जो न्यूमरेटर है, ठीक है, चलो इसके न्यूमरेटर से हम लोग बातचीत करते हैं, इनको या कुन्ने में बुलाते हैं। चलो सर आ जाओ, चलो भाई इसके न्यूमरेटर से बात करो। न्यूमरेटर क्या दिया है, रूट थ्री, बहुत ध्यान से देखना बच्चा पार्टी, रूट थ्री मतलब न्यूमरेटर का बच्चा ये वाला हिस्सा मैं देख रहा हूं, पूरा भी नहीं देख रहा हूं, बस मैं इतना हिस्सा देख रहा हूं, क्योंकि देखो ये हिस्सा उसी फॉर्म का है, a cos theta plus b sine theta. अब कुछ लोग रोएंगे, कहेंगे सर यहां माइनस है वहां प्लस है। आप ये समझ सकते हो, ये जो है ये आप बताओ इसमें कैसे कन्वर्ट करोगे। थीटा को पुट कर सकते हो बच्चा पार्टी 20 डिग्री, ए को पुट कर सकते हो रूट थ्री, और बी को क्या पुट कर सकते हो बेटा माइनस वन। मेरी बात शायद आप समझे समझे होगे। देखो भाई जैसे थीटा को भाई साहब इसमें पुट किया 20 डिग्री, ठीक है सर हमने कर दिया, एक लोगों ये उल्टा मैंने कर दिया ना, चलो कोई बात नहीं, एक लोगों एक रुकना रुकना, वैसे वो भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है, परंतु जो चीज मैं कह रहा हूं वो सीखो आप। आप यहां से यहां देखो कैसे पहुंच रहे हो, जब ए को हम लोग पुट कर रहे हैं बच्चा देखो माइनस वन, ठीक है, बी को कितना पुट कर रहे हैं बच्चा पार्टी रूट थ्री, बिल्कुल सही, और जो थीटा है वो कितना पुट कर रहे हैं ट्वेंटी डिग्री, बिल्कुल सही। आप समझ गए होंगे कि भाई साहब इसमें ध्यान देना, जब बच्चा पार्टी इसमें, ठीक है, मैंने शायद कुछ आपको कंफ्यूज कर दिया, वैसे मुझे लगता नहीं कि कुछ कंफ्यूज किया है, परंतु फिर भी इसमें भाई साहब थीटा है ट्वेंटी डिग्री, तो देखो साइन ट्वेंटी कॉस ट्वेंटी, ए है माइनस वन तो ए पुट किया माइनस वन, बी है रूट थ्री, तो देखो वहीं पे आप पहुंच जाओगे। तो ये ध्यान रखना यहाँ बीच में प्लस का मतलब कुछ नहीं है, ये मत सोचो। आप जानते हो कि जब हम ए को भैया माइनस वन पुट करेंगे यहीं पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो ए भी भाई पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकते हैं। यहां पे आया तो भाई कमेंट कर दो हाँ सर आ गया, ठीक है बच्चा। अब यहाँ पे जरा हर कोई ध्यान दो, तो देखो न्यूमरेटर का ये जो हिस्सा है, मैंने न्यूमरेटर फालतू में लिखा हुआ है, तो देखो ये मैं जो सॉल्व करने वाला हूं यहाँ पे ध्यान दो, ये है बच्चा माइनस साइन ट्वेंटी डिग्री, फिर से क्या पता मैं वही बोलूं, इसलिए ध्यान से देख लेना, root three cos twenty degree, क्या यही दिया हुआ है?
हाँ सर, तो देखो भाई साहब आप इसमें बोल सकते हो कि ए का वैल्यू है माइनस वन, बी का वैल्यू है रूट थ्री, ठीक है सर। तो देखो आप क्या करोगे, किससे डिवाइड करोगे सर, पूरा under root of A square plus B square. तो ए स्क्वायर वन है, बी स्क्वायर का क्या हो जाएगा थ्री, तो ये देखो टू आएगा। और मैंने आपको बताया था कि अंडर रूट ऑफ समथिंग हमेशा पॉजिटिव होता है, माइनस टू मत लिख देना, ठीक है, ये हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। तो देखो जैसे डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा minus half sine of twenty degree, ठीक है, under root A square plus B square से। ये मैंने क्या निकाला है बच्चा पार्टी, ये निकाला है under root of A square plus B square, ये वैल्यू पुट करके उससे डिवाइड किया, ठीक है मेरे क्यूट से बच्चों। यहां भी देखो मैंने डिवाइड किया, ठीक है मेरे क्यूट से बच्चों। तो जैसे मैंने डिवाइड किया वहां पे उससे देखो मल्टीप्लाई भी किया, ठीक है। अगर आपको पीछे नहीं समझ में आया था, अब समझ में आ गया होगा। तो देखो बच्चे क्या करते हैं, बच्चे इससे प्रेम करते हैं कि बस इसको उनकी देखो प्लस देखने की आदत होती है, पर आप इसमें यहाँ पे माइनस भी देखने की आदत डालो। ठीक है सर, सर बहुत बोल रहे हो, हाँ बेटा क्या करें, टीचर हैं, बोलना पड़ता है। अब यहाँ पे ध्यान दो मेरे क्यूट से बच्चों, आपको पता है रूट थ्री बाई टू क्या होता है, हम इसको भाई साहब लिख देते हैं, चलो कॉस ऑफ थर्टी डिग्री, तुम इसे साइन सिक्सटी भी लिख सकते हो, तब भी कोई पंगा नहीं है। तो देखो ये जो लिखा है, जो हाफ लिखा है, माइनस हाफ नहीं, ये सेम टाइम पे बच्चा पार्टी हो जाएगा साइन ऑफ थर्टी डिग्री। अब ये क्या लिखा है, मैंने कहा सर ये है टू टाइम्स, ठीक है sir, cos A cos B minus sine A sine B. Cos A मतलब twenty degree, cos B thirty degree minus sine A sine B. तो आपको पता है ये होता है cos of A plus B. हाँ सर, हाँ बेटा। तो देखो जैसे सॉल्व करोगे ये आ जाएगा बच्चा पार्टी टू कॉस फिफ्टी डिग्री। अरे वाह सर, हाँ। तो देखो दो मैंने बहुत ओपी ट्रिक्स आपको बताई हैं जो हमेशा यूज होंगी, तो भाई साहब ये कहीं पे लिख लो, आगे अभी जो हम सवाल करेंगे उसमें यही काम आएगी। बार बार इसी चीज को अप्लाई करोगे तो वही चीज आपके दिल दिमाग में बैठने लगेगी, ठीक है सर। अब देखो यार क्या है, यहां तक हम पहुंच गए थे, इसकी वैल्यू हमने निकाल दी है कितनी, टू कॉस फिफ्टी डिग्री। अब यहां पे आ जाओ बच्चे, तो जैसे आप यहां पे देखो पुट करोगे, पहले से टू है, ठीक है, एक ये आ गया टू कॉस फिफ्टी, तो ये आ जाएगा देखो four cos of fifty degree और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा बच्चा party, sine of forty degree. I hope आपको यहां तक समझ में आ गया होगा। अब देखो भाई साहब इसको मैं मान लेता हूं आर। अब चलो बच्चा पार्टी फाइनली चलो आर को निकालते हैं। चलो बच्चा पार्टी आ जाओ मेरे क्यूट से बच्चों, फाइनली देखो आर को निकालते हैं। तो देखो भाई यहाँ पे मैं आर को निकाल रहा हूँ, ये यहाँ तक जो कैलकुलेशन थी वो थी। अब देखो आपको पता है आर आ गया है four cos fifty, okay sir, upon, upon क्या है भाई, अपॉन है साइन ऑफ फोर्टी।
एकदम सही बात है। अब यहाँ पे जरा बच्चा पार्टी हर कोई ध्यान देना। हाँ सर चलो ध्यान देते हैं। अगर मैं आपसे बोलूं साइन ऑफ 90 माइनस थीटा, ठीक है सर, दिस इक्वल्स टू होता है बच्चा पार्टी कॉस ऑफ थीटा, ठीक है सर, ओके सर। तो बताओ अगर मैं थीटा को पुट करूं 50 डिग्री, हाँ सर यहाँ पे मैं पुट कर दिया, देखो थीटा को 50 डिग्री, ओके सर। तो देखो ये आ जाएगा, देखो बच्चा पार्टी साइन ऑफ 50 पुट किया, 90 माइनस 50 कितना होता है 40 डिग्री, इक्वल टू हो जाएगा भाई कॉस ऑफ 50 डिग्री। हाँ मेरे बच्चे, अब इसको देखो सॉल्व करते हैं। आ जाओ, आ जाओ बेटा, आ जाओ बेटा, आ जाओ बेटा। हाँ सर, तो देखो साइन 40 कॉस ऑफ 50 बराबर है, तो ये कट जाएगा, आंसर आएगा 4, फाइनल आंसर यही। तो देख लो भाई साहब कितनी चीज आपको ध्यान रखनी है। पहली चीज, आपको तीन चीज ध्यान रखनी है। पहली चीज, आज के बाद जब भी कभी आपको ऐसा कुछ दिखे तो ऐसा करना है, ऐसा कुछ दिखे तो ऐसा करना है। माइट भी थोड़ी बहुत दिक्कत आई हो जब मैं एक्सप्लेन कर रहा था, लेकिन प्लीज भाई तब तक लिखना जब तक खून में ना बस जाए। और तीसरी चीज, कैलकुलेशन से कभी नहीं डरना है, तभी एक ओपी स्टूडेंट बनोगे trigonometry में। ठीक है बच्चा, जय बाबा की, आई लव यू ऑल। चलो सर और कुछ बता दो। हाँ बेटा और भी कुछ बताते हैं, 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 ढूंढते हैं पहले। हाँ भाई साहब ये देखो एक सवाल और देखो कितना सुंदर सा आया। ठीक है, सब लोग इसको बच्चा पार्टी अटेम्प्ट करो जल्दी से। आ जाओ मेरा बच्चा। हाँ बेटा कहाँ गया? हाँ यहाँ पे है। ठीक है सर, चलो भाई जल्दी से सब लोग इसको अटेम्प्ट करो, बहुत ज़्यादा प्यारा सवाल है। आ जाओ। वीडियो को शायद आपने पॉज कर लिया होगा और इसको दोबारा, दोबारा नहीं मतलब करने का प्रयास करो। ठीक है भाई, आपको करियर की कसम है, आज हार नहीं मानोगे, ध्यान रखना। ऐसे ऐसे सवाल हैं, तुम ये सारे सवाल करोगे तुमसे हो ही नहीं रहे होंगे। आज मैंने जानबूझ के सेशन थोड़ा सा टफ रखा है, अगर आप चाहते हो इतना ही टफ है तो कमेंट करना, हाँ सर हमें और भी टफ चाहिए, ठीक है, और भी टफ चाहिए, तब भाई साहब मुझे मजा आ जाएगा। ठीक है ना, तो मैं एकदम मेरे हाथ पैर खुल जाएंगे। लेकिन हाँ ये मेरा वादा है, मैं बेसिक से ही चलूंगा सारे स्टूडेंट्स का केयर करते हुए। ठीक है मेरे क्यूट से बच्चों, चलो अब मेरी बारी आ गई। भाई साहब ये बहुत ओपी सवाल है, मतलब मैं इसको बोलता हूँ ये रैंक इंप्रूवमेंट प्रॉब्लम है, दिस इज आरआईपी। ठीक है बच्चा पार्टी, चलो आओ अब यहाँ पे देखो। हाँ सर दिखाओ। अब देखो भाई इसको मैं मानता हूँ रिक्वायर्ड, जो आपको निकालना है। ठीक है सर, अब देखो बच्चा पार्टी ये जो आर है, हाँ सर ये आर क्या है sir, sine two x upon sine two y होता है, two sine x into cos x. Sir ये तो फॉर्मूला है एकदम सही। नीचे होता है टू साइन वाई इंटू होता है मेरे क्यूट से बच्चों कॉस वाई। ठीक है सर। सर यहां देखो, मैंने कहा देखो भाई कॉस टू एक्स ये फॉर्मूला होता है, शायद आप भूल गए हो, चलो भाई मैंने लिख दिया two cos square x minus one upon two cos square y minus one.
ठीक है सर, हाँ बेटा ऐसे कुछ लिख दिया, ठीक है सर, ओके सर। अब जरा यहाँ पे ध्यान देना सर, हमको क्या चाहिए? मैंने कहा देखो भाई साहब sine x upon sine y है three, sine x upon sine y को आप पुट कर सकते हो थ्री, इसको देखो काट सकते हो, ठीक है सर। रिक्वायर्ड इक्वल टू यहाँ आया थ्री। नेक्स्ट क्या है सर? मैंने कहा देखो नेक्स्ट है बच्चा party cos x upon cos y. देखो cos x upon cos y कितना होता है, ये होता है बच्चा पार्टी हाफ, ओके सर। फिर आता है देखो भाई साहब प्लस, ठीक है भाई। अब यहाँ पे ध्यान दो, कॉस स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर वाई की वैल्यू निकाल के आपको बच्चा पार्टी पुट करनी है। देखो इसको कैसे निकालते हैं, ठीक है भाई। तो भाई ये मैं आपको चैलेंज देता हूं कि समझ के दिखाओ, ठीक है। अब यहां पे ध्यान दो बच्चा पार्टी, आप यहां से साइन एक्स निकालो, ठीक है सर। साइन एक्स कितना आ जाएगा? मैंने कहा साइन एक्स आ जाएगा थ्री साइन वाई। इसके बाद में यहां पे क्या आ जाएगा, कॉस एक्स। देखो कॉस एक्स कितना आ जाएगा बच्चा, ये आ जाएगा देखो मेरे क्यूट से बच्चों कॉस वाई बाई टू। मैंने इन दोनों की हेल्प से ये दोनों चीज निकाल ली। अब देखो आपको क्या पता है, आपको पता है कि साइन स्क्वायर एक्स प्लस जो कॉस स्क्वायर एक्स होता है ये बच्चा पार्टी होता है वन। बिल्कुल सही कहा है सर आपने, एकदम सही कहा है। हाँ बच्चे, अब बताओ भाई साइन स्क्वायर एक्स यहां से पुट करो इसकी वैल्यू, तो ये आ जाएगा मेरे क्यूट से बच्चों nine sine square y plus cos square x कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा cos square y divided by two equal to one. मैंने क्या करा भाई, यहां से साइन एक्स यहां पे पटक दिया, यहां से देखो मैंने कॉस एक्स पटक दिया, दोनों के स्क्वायर का सम होता है वन। ओके सर, अब देखो भाई साहब नेक्स्ट चीज क्या है सर, ये जो कॉस स्क्वायर वाई है इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, इसको सर हम लोग लिख सकते हैं one minus sine square y. एक मैंने मिस्टेक करी भाई साहब, यहाँ पे फोर होगा, ये टू इंटू टू लिख दिया, चलो मैं इसको दोबारा लिख देता हूँ, अच्छा रहा देख लिया, वरना रोज के हमारे कांडों में एक और कांड जुड़ जाता। ठीक है भाई, यहाँ पे फोर हो जाएगा स्क्वायर करते ही। अब देखो भाई इसको जैसे मैं पुट करूंगा ये होता है one minus sine square y divided by four equal to हो जाएगा वन। ठीक है सर, अब इसको देखो बच्चा पार्टी हम लोग और सिंप्लीफाई करते हैं, यहाँ स्पेस नहीं है, ऐसा करते हैं एक लाइन यहाँ पे एक रेखा खींच देते हैं, ठीक है सर, और यहाँ पे चलो इसको सॉल्व करते हैं। अब देखो बच्चा पार्टी जैसे आप यहाँ पे एलसीएम वगैरह लोगे, ऐसा करते हैं एक और काम करते हैं, फालतू में इतना बवाल नहीं करते हैं, हम ऐसा करते हैं कि भाई ये जो दिया हुआ है ना, रुकना रुकना रुकना, हाँ ये जो कॉस स्क्वायर एक्स हमने पुट किया तो ये आ गया देखो cos square y by two four equal to आ जाएगा वन। यहाँ पे देखो भाई कॉस स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर वाई आपको पुट करना है, तो देखो हम लोग क्या करने वाले हैं मेरे बच्चों, हम लोग साइन स्क्वायर वाई को पुट कर देते हैं one minus cos square y. ठीक है sir, one minus cos square y, क्योंकि देखो आपको साइन की वैल्यू की थोड़ी ना जरूरत है, अब आपको देखो सिर्फ कॉस की वैल्यू की जरूरत है, तो प्लस कितना आ जाएगा cos square y divided by four equal to one. ठीक है सर, अब इसे और सिंप्लीफाई करो तो देखो ये कितना आ जाएगा मेरे बच्चों, ये आ जाएगा बच्चा पार्टी नाइन ठीक है, और ये आ जाएगा minus nine cos square y, ठीक है सर, प्लस आ जाएगा cos square y divided by four equal to आएगा वन, ठीक है भाई। अब इसको देखो आप शांति से सिंप्लीफाई करो और मुझे बताओ, लेकिन मुझे कहाँ से बताओगे, मुझे लगा जैसे मेरी लाइव क्लास चल रही है। तो देखो भाई मैं इसे सॉल्व करता हूँ, तो जैसे इसको सॉल्व कर रहा हूँ ये आ रहा है minus thirty five cos square y divided by four, okay sir, और इक्वल टू कितना आ रहा है माइनस एट। ये अब देखो आप खुद सॉल्व करना, मैंने उधर भेज के क्या इसमें कांड किया है, ये सब चीज़ें आपको खुद देखनी है। और आप जैसे सॉल्व करोगे बच्चा पार्टी, आपका देखो कॉस स्क्वायर वाई का वैल्यू कितना आ जाएगा, <laughs> ये आ जाएगा thirty two upon thirty five, at least मेरा तो यही आ रहा है, ठीक है। तो देखो थोड़े से मैंने लेंदी सवाल कराए हैं, और लेंदी सवाल इसलिए कराए हैं कि अभी से आपकी आदत ऐसी मैं डाल के रखना चाहता हूं कि खतरनाक से खतरनाक सवाल करो, जिसमें कि जब इजी सवाल आए तब आप फोड़ दो, ठीक है सर। अब यहाँ पे ध्यान दो, आप फूट तो नहीं गए हो, जरा मुझे कमेंट करके बताना फूटे हो कि फोड़ू हो कि फूटे हो, ये मुझे बताना। अब देखो भाई आपके पास कॉस स्क्वायर वाई की तो देखो वैल्यू आ गई, अब आपको चाहिए कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू, कैसे निकालोगे सर? कॉस एक्स है कॉस वाई बाई टू, हाँ बच्चा ठीक है। तो देखो कॉस एक्स जो है वो हमने निकाला हुआ है cos y whole divided by two, sir square कर दो तो देखो इससे आ जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स बराबर आ जाएगा cos square y divided by four, ठीक है sir. Sir cos square y यहां आप निकाल चुके हो, ये वाली रिलेशन देखो यहां से निकाली मैंने, इसको स्क्वायर किया है ना, यहाँ स्क्वायर किया तो कॉस स्क्वायर एक्स हो गया cos square y by four, देखो वहीं पे लिखा हुआ है, यही लिखा हुआ है, ठीक है भाई, स्क्वायर करके लिखा है। इसके बाद में कॉस स्क्वायर वाई है thirty two by thirty five, ठीक है सर। जैसे पुट करोगे इसे you will get thirty two by thirty five और इंटू फोर, तो सॉल्व करोगे you will get eight upon thirty five. हाँ सर, हाँ बेटा, तो ये आ जाएगा देखो कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू, यानी कि सर कॉस स्क्वायर एक्स क्या है एट बाई थर्टी फाइव। अब देखो ये सारी वैल्यूज पुट कर दो, तो जैसे आप पीछे जाओगे <laughs> तो देख लो यहाँ पे कितना आ जाएगा। अब बच्चा पार्टी जैसे इसकी जगह आप पुट करोगे तो ये आ जाएगा two into eight by thirty five, ठीक है sir, minus one divided by ये आ जाएगा two into cos square y कितना हो जाएगा thirty two by thirty five minus one. ये सिंप्लीफाई कर लेना और आपका आंसर आ जाएगा। कमेंट करना कि आपका आंसर क्या आया। मैं इसको यहीं पे छोड़ रहा हूं, ठीक है। मेरे ख्याल से कैलकुलेशन मैंने सही करी है, तो कैलकुलेशन बच्चा आपको देखना और यही आंसर है। तो देखा भाई साहब एक अच्छे सवाल में क्या-क्या चीजें यूज होती हैं। बहुत दिन हो गए थे मैंने अच्छा सवाल नहीं कराए थे, इसलिए आज मैंने बच्चा थोड़े से अपने हाथ दिल दिमाग खोल लिया है। ठीक है सर, सर और सवाल कराइए, और बेटा और सवाल करते हैं। ठीक है सर, आइए आ जाओ बेटा, इसकी वैल्यू निकालो। ठीक है, देखो मैंने थोड़े मिसलेनियस वे में आपको सवाल कराए हैं, इन दो की बच्चा पार्टी जल्दी से वैल्यू निकालिए। I love you all. चलो भाई मेरी बारी आ गई। उम्मीद है भाई ये आपने सॉल्व कर लिया होगा, अगर नहीं किया है तो देखो भाई साहब क्या-क्या चीजें होती हैं, आपको और चीजें दिखाता हूं मैं। आइए, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
तो देखिए बच्चा पार्टी, अब देखो कुछ फॉर्मूले हैं, जितने फॉर्मूले भाई आज मैंने लिखवाए हैं, ये देखो सारे के सारे फॉर्मूले ऐसे हैं कि आपको याद होने चाहिए। मैं फॉर्मूला बता के सवाल कर रहा हूं तो आपकी सोच कम होगी, तो आपको बस यही फील होगा कि trigonometry क्लास में हो जाती है परंतु आपसे नहीं होती। इसलिए पहले मैं आपको सोचने को दे रहा हूं, जब आप सोच ले रहे हो ना बच्चा, उसके बाद मैं आपको बता रहा हूं ये फॉर्मूला यूज होना। Is this good way trigonometry tackle करने का? अगर आपको ये वे अच्छा लग रहा है तो कमेंट करिए हाँ सर अच्छा है, अदरवाइज मैं आपको अच्छे से पढ़ाऊंगा कि पहले बताऊंगा इसमें ये फॉर्मूला यूज हो रहा है, फिर आप यूज कर दोगे, इससे आप सोच नहीं पाओगे, आप एक रियल आईआईटी वाले मटेरियल नहीं बन पाओगे। ठीक है बच्चा पार्टी, तो ये मुझे कमेंट जरूर कर देना कि सर नहीं ऐसे ही सर मिसलेनियस वे, तो मैं समझ जाऊंगा कि हाँ आपको इसी तरीके से पढ़ना है, अपने दिमाग में जोर लगवाना है। अब देखो बच्चा पार्टी, नेक्स्ट चीज क्या होती है कि देखो अगर कहीं भी भाई साहब ये tan theta आपको दिया है तो ये होता है बच्चा one minus cos two theta divided by होता है बच्चा पार्टी साइन टू थीटा। हाँ सर, अब यहाँ पे जरा ध्यान देना सब लोग, ठीक है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। अभी आप पढ़ना स्टार्ट कर रहे हो इसलिए थोड़ी बहुत दिक्कत है, बाद में आपको बहुत मजा आएगा। ठीक है, हाँ सर, अब जरा यहाँ पे देखो इसका प्रूफ करते हैं। ये देखो इटसेल्फ एक सवाल है, चलो सर इसका प्रूफ करते हैं। तो देखो मेरे क्यूट से बच्चों, आपको पता है कि ये जो कॉस थीटा है इसको मैं लिख सकता हूं one minus two sine square theta. हाँ सर, हाफ एंगल में कन्वर्ट करेंगे, बिल्कुल सही। और नीचे क्या लिख सकता हूं बच्चा party, two sine theta into cos theta. हाँ सर, अब देखो जैसे आप मेरे क्यूट से बच्चों इसको सॉल्व करोगे, ये आ जाएगा देखो टू साइन स्क्वायर थीटा, नीचे कितना आ जाएगा ये आ जाएगा, ठीक है, इसको सिंप्लीफाई आप कर लोगे, और ये कितना आ जाएगा टू साइन थीटा इंटू आ जाएगा कॉस थीटा। अब देखो आप ये भी जानते हो मेरे बच्चों कि टू से टू कटेगा, साइन थीटा से साइन थीटा कटेगा, सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा बच्चा पार्टी टैन ऑफ थीटा। हाँ सर, यानी कि यही बेटा एलएचएस है। तो देखो इसको प्लीज फ्लैश पैड में लिख लो, ठीक है। trigonometry ऐसा टॉपिक है जो धीरे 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 आता है, इसलिए कोई टेंशन नहीं, जितने फॉर्मूले मैं बोल रहा हूँ लिख लो, जिसमें कि आपके कल के क्लास जो होगी उसमें क्वेश्चन आपसे खुद से हो रहे होंगे। ठीक है मेरे बच्चों, चलो अब यहाँ पे ध्यान दो। अब जैसे आपको इसमें tan ऑफ 22.5 निकालना है, तो देखो ये एक अननोन एंगल होता है, ठीक है। अब यहाँ पे बच्चा पार्टी ध्यान देना, मैं क्या करता हूं, मैं यही फॉर्मूला यूज कर देता हूं कि भाई जो tan theta होता है ये one minus cos of two theta divided by sine of two theta होता है। अरे वाह क्या बात है। अब यहाँ पे जरा ध्यान दो, अगर बच्चा पार्टी थीटा मैं पुट कर दूं 22.5 डिग्री, मैं इसमें देखो पुट कर दे रहा हूं, ठीक है सर। अब देखिए जैसे आप इसको पुट करेंगे तो यहां पे क्या आएगा, tan ऑफ 22.5 डिग्री, और ये आ जाएगा one minus cos of 45 degree divided by sine of 45 degree, ठीक है सर। और सॉल्व करो मेरा बच्चा। अब आपको पता है ये होता है वन बाई रूट टू और ये होता है वन बाई रूट टू। अब जैसे भाई इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो ये आ जाएगा आपका रूट टू माइनस वन। तो देखो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं बच्चा पार्टी, इसी चीज को देखो याद कर लेते हैं। तो देखो इसको भी फ्लैश पैड में लिख लो, हाँ ये तुरंत अभी कभी काम नहीं आएगा, लेकिन बच्चा पार्टी ये जो चीज है आगे तो काम आएगी, ठीक है भाई, कभी ना कभी तो काम आएगी। तो इसलिए देख लो भाई ये ज्ञान लिखा है जो आपको नहीं दिख रहा होगा। तो देखो भाई tan ऑफ 22.5 डिग्री, हाँ सर, और देखो ये रेडियंस में बेटा होता है पाई बाई एट, ठीक है, 180 डिग्री को आप 8 से डिवाइड करो तो देखो यही आएगा। तो ये देखो बहुत ही ज्यादा ये फेमस एंगल है, लिख लो, हाँ याद करना है, लेकिन हाँ ठीक है अभी नहीं कर पा रहे हो तो, तो आप इसको थोड़े दिन में याद कर लोगे। तो देखो ये आ जाएगा बच्चा party root two minus one and this will be the answer, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है सर। अब यहां पे ध्यान दो सर, ये जो tan ऑफ 67.5 डिग्री है सर ये कैसे निकलेगा? हाँ बच्चा ये भी मैं आपको बताता हूं कि ये कैसे निकलेगा, ठीक है। चलो भाई tan ऑफ 67.5 डिग्री, ठीक है सर। अब जरा एक चीज देखना, हाँ सर, अब देखो बच्चा पार्टी, मैंने एक चीज आपको बताई थी कि इसको आप ऐसे लिख सकते हो सर, कैसे? Tan of 90 degree minus 22.5 degree, मैंने बताई नहीं थी पर ऐसे लिख सकते हो, बिल्कुल सही है सर। अब बताओ what is tan of 90 minus theta, आपको पता है ये हो जाएगा देखो कॉट ऑफ थीटा। देखा सब चीज पता है पर अप्लाई कब कैसे करना है उसमें बच्चा थोड़ा सा दिमाग घूम जाता है, तो प्लीज दिमाग ना घुमाएं, आराम से पेशेंस के साथ पूरा Lecture देखें और बोलें जय बाबा की, तभी चीजें बढ़िया होंगी, ठीक है। अब यहां ध्यान दो बच्चा, मैंने इससे लिखा tan of 90 minus theta, इसको सॉल्व करोगे तो यहीं पहुंचोगे। फिर आपको पता है what is tan of 90 minus theta, sir ये होता है कॉट थीटा, और कॉट थीटा होता है वन अपॉन टेन थीटा, और आप जानते हो ये क्या होता है tan ऑफ 22.5 क्या होता है, मैंने कहा सर ये होता है रूट टू माइनस वन। अच्छा सर, हाँ बेटा, अब देख लो इसको कुछ लोग रैशनलाइज भी कर देते हैं, आप ऐसे भी छोड़ सकते हो पिंक वाले आंसर में, या फिर थोड़े से प्यारे से स्टूडेंट बन के आप देखो ऊपर नीचे मल्टीप्लाई भी कर सकते हो। तो जैसे मल्टीप्लाई करोगे ऊपर आ जाएगा रूट टू प्लस वन और नीचे बच्चा पार्टी आ जाएगा टू माइनस वन, जो कि कितना हो जाएगा बच्चा party root two plus one. तो बच्चा पार्टी आप इसको याद कर सकते हो, ठीक है। ये दोनों वैल्यूज अगर आप याद कर लोगे तो जीवन बच्चा पार्टी कुछ हल्का सा सुखमय होगा, ठीक है। तो देख लो बच्चा पार्टी, एक चीज मैं आपको होमवर्क ले दे रहा हूं जो कि मैं नेक्स्ट टर्न पे कराऊंगा, ये वाला क्वेश्चन, ठीक है भाई। तो इसका आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में करना, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, इसका सोल्यूशन कहीं ना कहीं मिल जाएगा, पर I want कि आप खुद सोचो, ठीक है भाई। तो ये होमवर्क क्वेश्चन है, देखते हैं कितने लोग इसे कर पाते हैं। और इसके बाद बस मैं आपसे कहना चाहता हूँ thank you इतनी देर मुझे सुनने के लिए, और आप कितना परेशान हो गए, ठीक है, मुझे पता है। और बस मैं एक आपको as a your senior, as your guru, as your Baba, as your teacher, ठीक है, मैं आपको एक चीज बोलना चाहता हूं कि भाई बिल्कुल हारना मारना, जैसे आज का लेक्चर बहुत बढ़िया से पढ़ लो तब तक करना जब तक खून में ना बच जाए। अपने आप को डिसाइड कर लेना कि तुम हारने वाले इंसान हो कि जीतने वाले इंसान हो। जीतने वाले इंसान हो तो ये तब तक कलम चलाओगे, तब तक कलम चलाओगे जब तक ये सब चीजें तुम्हारे दिल दिमाग में ना बस जाएं। तो आज के लेक्चर में मैं तुम्हें चैलेंज करता हूं, चैलेंज करता हूं, मुझे करके दिखाओ और आखिरी में कमेंट करना कि सर चैलेंज डन, मैंने फोड़ दिया, हर चीज मेरे दिल दिमाग में बस गई और मैं फ्यूचर आईआईटीएन हूं, ठीक है भाई। चलो जय बाबा की, इससे ज्यादा आज ज्ञान नहीं, कल की क्लास में लेंगे। Love you all, bye bye.